गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? I believe कि आप इस लॉकडाउन में ईश्वर के द्वारा दी गई इस अपॉर्चुनिटी को बेहतर तरीके से आप इसे कैश कर रहे होंगे, इसको इस्तेमाल कर रहे होंगे, हर एक पल की कीमत को समझ रहे होंगे कि हाँ, आप इस दिए गए समय को इतने बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर लें कि आगे जो चीज़ें EXAMS के रूप में आपको फेस करनी हो उनमें आपको किसी मुसीबत का, किसी डिफ़िकल्टी का सामना न करना पड़े। ठीक है, तो मैं Santosh Srivastava super sixty education hub की तरफ से उपस्थित हूँ, प्रेजेंट हूँ यहाँ पे नेक्स्ट सेशन के साथ, सेशन नंबर 21, और आज आपके पास ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मे भी है। तो शुरू करते हैं और ये शुरुआत हमारी होती है, आपको पता है, हमारे कोटेशन यानी एक तरह से कोट के साथ, एक इंस्पिरेशनल कोट जो कहीं कहीं आपको मोटिवेट करता है। ठीक है, शुरू करते हैं। हमारा ये सामने आपके कोट है। ठीक है, यहाँ आपको बच्चों बताने की कोशिश की गई है कि mistakes are proof that you are trying. बहुत बार ऐसा होता है ना, अगर आप कोई गलती नहीं कर रहे हैं तो आप तुरंत समझ जाइए इसका मतलब वास्तव में आप कुछ करने की कोशिश ही नहीं कर रहे हैं, या फिर वास्तव में आप कोई रिस्क नहीं ले रहे हैं, कुछ ऐसा नहीं कर रहे हैं जो नोटेबल हो, मीन्स तो कहते हैं ना अच्छा हो, विशेष हो, स्पेशल हो आपके लाइफ में। तो mistakes are proof that you are trying, यानी अगर आप कुछ बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं तो निश्चित ही उसमें कुछ गलतियाँ होंगी शुरुआत में, और वो गलतियाँ, वो मिस्टेक्स इस बात का प्रमाण होंगी कि आपने कोशिश की है। और आपने थॉमस अल्वा एडिसन का भी उस दिन आपने कोटेशन भी पढ़ा था, मैंने सुनाया था, और उसका एग्जाम्पल भी आप जानते होंगे कि जब वो बल्ब के इन्वेंशन की तरफ बढ़ रहा था तो करीब हजार प्रकार के उसने प्रयोग कर लिए थे, एक्सपेरिमेंट्स कर लिए थे, और उन हजार यानी वन थाउजेंड एक्सपेरिमेंट्स में लगभग वो असफल हो चुका था, यानी उसका सारा जो प्रयास था वो एफर्टलेस हो गया, मीन्स बेकार हो गया। But did he surrender, did he give in? क्या उसने हार मान ली? नहीं, उसने कतई नहीं हार मान ली। और आपको पता है कि बारह सौ के प्रयोग करने के बाद, यानी बारह सौ प्रयोगों करने के बाद he was completely successful and today we are taking the advantage of that kind of invention. और उस प्रकार के आविष्कार का आज हम क्या ले रहे हैं? फायदा ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि ही डिडंट कैपिचुलेट, क्योंकि उसने हार नहीं मानी, he didn't surrender, he didn't give up, उसने हार नहीं मानी क्योंकि वो जानता था कि उसकी जो गलतियाँ हैं एक दिन उसकी सफलताओं में क्या हो जाएँगी, परिवर्तित हो जाएँगे। और आपको याद होगा जब उससे पूछा गया कि आप एक हजार प्रकार की इतनी आपने गलतियाँ की फिर भी आप क्यों नहीं हारे, क्योंकि उसने, उसने कहा इस पर कि उसने उन गलतियों से सीखा कि एक हजार प्रकार की गलतियाँ कैसे की जाती हैं, यानी उसने उस नेगेटिविटी में भी पॉजिटिविटी को क्या कर लिया, तलाश कर लिया। तो हम आप भी इसी पॉजिटिव अप्रोच के साथ, पॉजिटिव थॉट्स के साथ अपने दिन की शुरुआत करते हैं और शुरू करते हैं अपना पहला सेक्शन जो हमारा एक तरीके का है रिपीटेड वर्ड्स के साथ, मीन्स नेक्स्ट सेक्शन हमारा सामने आपके रिपीटेड वर्ड जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर तैयार करें आप, ठीक है। तो वर्ड्स आपके सामने हैं और देखें कौन-कौन से वर्ड्स आपको आ रहे हैं। क्या आपको याद है राइवल मीन्स क्या होता है? तैयार है आपका राइवल मीन्स? क्या आपको याद है रिमेन मीन्स क्या होता है? लाइकली मीन्स क्या होता है? एजेंडा मीन्स क्या होता है? इनिशिएटेड, ये सारे वर्ड जो मैंने दिए हैं याद हैं आपको? अगर याद हैं तो you are the best, but अगर नहीं याद है तो भी you are the better, और बेस्ट बनने की कोशिश करें। और इसके लिए क्या करना होगा हमको, इन सारे वर्ड्स को तैयार करना होगा। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। पहला वर्ड है हमारा राइवल। राइवल जानते होंगे, एक अपोनेंट को कहते हैं जो आपको अपोज करता है, आपका विरोध करता है, आपका प्रतिद्वंदी होता है, कंटेस्टेंट होता है, वो आपका राइवल होता है। राइवल मीन्स याद हो गया आपका अपोनेंट मीन्स आपका प्रतिद्वंदी। रिमेन शेष रहना, जो चीजें बनी रहती हैं, अर्थात you know what constancy, यानी एक तरह से स्थिर रहती, बनी रहती, वो रिमेन रहती, बने रहना किसी अवस्था में। लाइकली मीन्स पॉसिबिलिटी, यानी संभाव के रूप में, संभावना के रूप में जो चीज होती वो लाइकली होती। आपको याद होगा मैंने कहा था आज वर्षा होने की संभावना है, it is likely to rain, तो लाइकली मीन्स संभावना। एजेंडा जानते हैं, what you have to do next, आपको आ-, आगे क्या करना है, you make a proper planning for it, आप उसकी क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं। तो एजेंडा क्या होता है, वो कार्य सूची होती है जो आगे आपको करना है। तो नहीं कहते हैं इस पार्टी के एजेंडा में ये ये घोषणा है, अर्थात इस पार्टी कार्य सूची में ये ये डिक्लेरेशंस हैं, ठीक है। इनिशिएट आपको याद होगा, बिगिन या स्टार्ट के सेंस में, कमेंस के सेंस में यूज करते हैं हम। तो जैसे आप इनिशिएट लेते हैं ना, ये initiate means begin means start means commence. देखिएगा कितनी अच्छी इंग्लिश है। यहां भी ई एन सी ई है, लेकिन ये NOUN नहीं है बच्चों, ये क्या है, VERB है, इंग्लिश है ये। चलें, फार्मर मीन्स जानते होंगे प्रीवियस, पहले वाला, पूर्व जिसको आप कहते हैं ना, वो एक वर्ड आपको याद होगा, अभी आप पढ़ेंगे भी आगे, अर्स्टवाइल, पूर्व, दिस इज फार्मर। लेजिस्लेशन क्या होता है बच्चों, पढ़े हैं लेकिन आप शायद आपको याद ना हो। कोई प्रोविजन या कोई लॉ बुक या फिर कोई स्टैट्यूट मीन्स कोई प्रावधान, कोई विधान जिसको आप कहते हैं वो लेजिस्लेशन होता है। इसी से लेजिस्लेटिव आपका बना है और लेजिस्लेचर भी बना है। कैंपेन याद है आपको? कैंपेन मीन्स याद करिए कोई ड्राइव हो या कोई एक्सपेडिशन मीन्स अभियान, कोई ब्रीच, जब आप किसी कानून किसी नियम को वायलेट करते हैं, ब्रेक करते हैं, तो आप उसे क्या करते हैं? ब्रीच करते हैं। ब्रीच मीन्स तोड़ देना, ठीक है। इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस समझते होंगे बच्चों, इफेक्ट, या इससे बेहतर वर्ड अगर आप यूज करना चाहते हैं तो ये वर्ड इंपैक्ट, याद करें इंपैक्ट मीन्स प्रभाव होता है। प्रोसिक्यूटर जो प्रोसिक्यूशन की तरफ से होता है, अभियोजन पक्ष की तरफ से जो पक्ष रखता है उसे हम क्या कहते हैं? प्रोसिक्यूटर कहते हैं। मीन्स वकील के सेंस में, एक एडवोकेट के सेंस में आप इसे यूज करते हैं। मूव्स मीन्स स्टेप्स, मीन्स आपके कदम, जो अगली आपकी चाल होती है, आपका कदम होता है, वो पॉलिटिक्स की भाषा में क्या होता है आपका एक मूव होता है। फॉल आउट मीन्स क्या होता है बच्चों, पढ़े थे अगर आपको याद हो। फॉल आउट मीन्स एक मिनट बस, ये fall out means bad things, bad thing, बेकार की चीजें, बुरी चीजें जो किसी एक पर्टिकुलर इवेंट के कारण होती हो, यानी किसी विशेष घटना के कारण जो खराब चीजें होती हैं, बुरी चीजें होती हैं, वो क्या होती है आपकी फॉल आउट होती है। से पेंडेमिक का जो फॉल आउट है, यानी पेंडेमिक की वजह से जो बुरी घटनाएँ हो रही वो फॉल आउट होता है। फ्रेजाइल समझते हैं आप, टेंडर या ब्रिटल, ये सारी चीजें क्या होती हैं? फ्रेजाइल मीन्स कोमल, जो चीज अस्थायी हो, शॉर्ट लिविंग हो, वो आपका फ्रेजाइल होता है। अर्स्टवाइल अभी मैं बोला था, मीन्स जो चीज क्या हो आपका भूतपूर्व हो, मीन्स ये सेंस ले सकते हैं आप। जुडिशियल आपको पढ़ाया गया था, न्यायिक, जुडिशियल मीन्स न्यायिक, न्याय से संबंधित जो चीज है वो जुडिशियल या जुडिशियरी से संबंधित है। लेकिन आप कंफ्यूज नहीं होइएगा बच्चों इस वर्ड को लेकर, जुडिशियस को लेकर। जुडिशियस मीन्स क्या होता है बच्चों? विवेकपूर्ण। जो फैसला आपका इंटेलिजेंस से, आपके ब्रिलियंस से, आपकी बुद्धिमानी से संबंधित होता है, वो फैसला आपका जुडिशियस होता है, विवेकपूर्ण होता है। वर्डिक्ट जानते होंगे आपका, डिसीजन, आपका जो निर्णय होता है वो वर्डिक्ट होता है। नॉर्मली ये किसी सामान वगैरह पे हम जो वर्डिक्ट देते हैं या फिर जो जज वगैरह फैसला देते हैं उसके लिए हम यूज करते हैं वर्डिक्ट। जैसे फोन वगैरह है, कौन सा फोन अच्छा है कौन सा खराब है, उस पर आपने अपने अपने पॉइंट्स रखे और उस पर अंतिम अपना एक निर्णय सुनाया, this is verdict. Victim दोनों होते हैं बच्चों, विक्टिम वो भी होता है जो शिकार करता है और विक्टिम वो भी होता है जो शिकार होता है, यानी विक्टिम वो भी होता है जो सताता है और विक्टिम वो भी होता है जो सताया जाता है। दोनों सेंस में विक्टिम का आप यूज कर सकते हैं। चार्जेस, यहां पर चार्जेस मीन्स जानते हैं आप, आरोप मीन्स इंडिक्टमेंट्स या इंपीचमेंट्स या अक्यूजेस। और वोकल याद कर लें, यहां जो सेंस में EDITORIAL में यूज किया जाता है उस वोकल में मुखर मीन्स, अगर आप कौन सा वर्ड यूज, हाँ ये वर्ड याद कर लें, स्टबॉर्न होता है ना, कट्टर, किसी बहुत कठोर जिद्दी टाइप का जो होता है वो मुखर वोकल होता है आपका। जैसे वो उनका वोकल सपोर्टर है, मीन्स मुखर समर्थक है, बहुत कट्टर समर्थक है, इस सेंस में आप वोकल का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए सारी वर्ड्स तैयार रखें, जरूर हमेशा रिपीट करते रहें। मेरी सेक्शन का या सेशंस की एक खासियत है कि मैं इन चीजों पर फोकस करता हूं, Word-power पर, जो हमेशा आपके EXAMS में, हर एग्जाम में काम आएंगे। ये वोकैब मेरा है, जल्दी से देख लेते हैं जो वर्ड्स हमको इस EDITORIAL में मिलने हैं। पहला वर्ड आपने पढ़ा होगा फैक्शन, पढ़ेंगे आप, ठीक है। फैक्शन क्या होता है? किसी पॉलिटिकल जो पार्टी होती है उसका टूटा हुआ गुट जो होता है वो फैक्शन होता है। तो फैक्शन में क्या हो जाएगा? गुट, यानी एक प्रकार का ब्लॉक, ये भी ब्लॉक, ये भी ब्लॉक, एक प्रकार का बॉडी मीन्स कोई निगम, कोई कोएलिशन मीन्स एक तरह से आप कह सकते हैं उसका टूटा हुआ हिस्सा, कोई सेक्ट उसका हिस्सा, कोई विंग एक पक्ष, एक हिस्सा। तो फैक्शन गुट याद कर लीजिएगा, या इसे बलवा कहते हैं, कहते हैं ना बलवा या गुट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों डेडलॉक। एक्चुअली EDITORIAL ही बहुत इंपॉर्टेंट, पढ़ के अच्छा लगना चाहिए आपको इसे, आपकी वाकई आजमाइश होगी कि क्या EDITORIAL पढ़ने में आपकी रुचि है, इस तरीके का स्ट्रक्चर या इस तरीके का पूरा ग्रामर पोर्शन इससे रिलेटेड मिलेगा आपको, ठीक है। डेडलॉक क्या होता है बच्चों? एक रुकावट, या अगर शुद्ध भाषा में कहें आप तो कोई गतिरोध। जब भी आपके लाइफ में कोई impasse, I M P A W S E I, impasse आए, या कोई, एक मिनट बच्चों, एक मिनट, Bottleneck, B O double T L N A C K, bottleneck आए, या कोई, एक मिनट बच्चों, हाँ, या कोई स्टेलमेट आए, या कभी कोई स्टैंड, स्टैंड ऑफ आ जाए, या कभी स्टैंड स्टिल आ जाए, तो एक रुकावट आ जाती है, मींस एक गतिरोध आ जाता है। This is called deadlock. ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड हमारा है प्रोट्रैक्टेड। आप समझते होंगे प्रोट्रैक्टेड किससे बना है। प्रोट्रैक्टेड बना है प्रोट्रैक्ट से। प्रोट्रैक्ट मीन्स लंबा खींचना। कोई पार्ट, कोई प्रोजेक्ट वगैरह बहुत लंबा खींच रहा है तो वो प्रोट्रैक्टेड हो रहा है। तो प्रोट्रैक्टेड मीन्स क्या हो जाएगा? दीर्घकालीन, जो बहुत लंबे समय से चल रहा होता है वो आपका प्रोट्रैक्टेड होता है। मीन्स वो इलांगेटेड होता है, मीन्स लंबे समय से चल रहा है। एक्सटेंडेड होता है, बढ़ाया गया समय है वो। आउट स्ट्रेच्ड है, खींच दिया गया है। प्रोलॉन्ग्ड है, बढ़ा दिया गया है। तो प्रोट्रैक्टेड मीन्स दीर्घकालीन। नेक्स्ट सेगमेंट आप देख रहे होंगे, इसी का है, वोकैब का ही है, एनेक्सेशन। ये NOUN है बच्चों, ये वर्ड इससे बना है, एनेक्स। एनेक्स क्या होता है? जोड़ देना। जब भी किसी क्षेत्र वगैरह को जोड़ने की बात आती, टेरिटरी, टेरिटरी को जोड़ने की बात आती है, तब हम इसका यूज करते हैं। एक वर्ड आपको याद होगा, अमेलगमेट, ये होता है ना, तो यही एनेक्सेशन आपका है। एनेक्सेशन मीन्स जोड़ी हुई या मिलाई हुई कोई वस्तु, या उनका संयोजन जो होता है, उनका जुड़ाव जो होता है, वो एनेक्सेशन होता है। क्या होता है? एनेक्सेशन, यानी उनको कॉम्बिनेशन कह सकते हैं आप, उसे एक एडिशन कह सकते हैं, एक अमेलगमेशन कह सकते हैं, एक कॉन्कैटिनेशन कह सकते हैं, मीन्स एक जोड़, एक संयोजन कह सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका इंडिक्ट। इंडिक्ट क्या होता है? कल मैंने समझाया था आपको, जब आप किसी पे विदाउट प्रूफ आप कोई आरोप लगाते हैं तो आप ये करते हैं, याद है आपको? शायद आपको याद हो, अलेज करते हैं। लेकिन जब आप किसी पर लिखित रूप से आरोप लगाते हैं तो आप उन्हें क्या करते हैं बच्चों? इंडिक्ट करते हैं। मीन्स आप क्या करते हैं? आरोप लगाते हैं, अर्थात आप उन पर चार्ज करते हैं, आप उन्हें अक्यूज करते हैं, आप उन्हें क्रिमिनेट करते हैं, आप उन्हें डिफेम करते हैं, आप उन्हें इंपीच करते हैं, आप उन्हें इनक्रिमिनेट करते हैं। सबके मीन्स आरोप लगाना, आप उन्हें ब्लेम करते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये इंडिक्ट क्या हो गया आपका? आरोप लगाना, ये हिंदी कृति देव में परिवर्तित हो गया, कोई दिक्कत नहीं हो, सही कर देंगे आपके उसमें जो pdf आपको दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट वर्ड है आपका नेमेसिस। नेमेसिस दो होता है बच्चों। नेमेसिस बाइबल के श्लोक में लिखा गया एक ऐसा शब्द है जो ईश्वरीय दंड के रूप में, पनिशमेंट के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन नेमेसिस का एक दूसरा वर्ड भी यूज करते हैं आप, ये अपोनेंट मीन्स विरोधी। तो यहां मैंने उसी सेंस में EDITORIAL के रूप में दिया है विरोधी, यानी जो आपका अपोनेंट हो, जो अपोजिशन में हो, जो आपका एनिमी हो, जो फो हो, या जो आपका एडवर्सरी हो, मीन्स आपका दुश्मन होता है, वो आपका नेमेसिस होता है, विरोधी होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड्स देख लेते हैं। ये है आपका कोएलिशन। कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट वर्ड है ये वर्ड, शायद आप जानते हो ये word C O A L E S C E, coalesce. Coalesce means ही होता है गठजोड़ करना, मीन्स उन्हें जोड़ना। उसी का I O N T I O N मिला करके एक NOUN बनाया गया कोएलिशन। नॉर्मली आप देखेंगे जो कई सारी पार्टियां मिल करके जब सरकार बनाती हैं तो उसे हम कोएलिशन गवर्नमेंट कहते हैं। यानी कौन सी सरकार कहते हैं? गठजोड़ की सरकार कहते हैं, जो अर्थात कई सारी पार्टीज या दो तीन चार पार्टीज मिल करके बनाती हों। दिस इज कोएलिशन मीन्स उनके बीच में क्या होता है बच्चों, एक प्रकार का अलायंस हो जाता है, एक प्रकार का कन्फेडरेशन हो जाता है, एक प्रकार का लीग बना लेते हैं वो, एक यूनियन बना लेते हैं या एक यूनिसन बना लेते हैं वो, ठीक है, गठजोड़ कर लेते हैं वो। तो कोएलिशन याद हो गया, कोएलिशन में गठजोड़, सरकार के सेंस में याद करेंगे तो कोएलिशन आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है अडामेंट। देखिए बच्चों, इसका सारी का मैं pdf भी डालता हूं, तो यहां अगर आपको कोई दिक्कत लगे तो आप अच्छे से pdf में पूरा पढ़ा करिए, उसे बढ़िया तरीके से आपको दिया जाता है। सबसे अच्छे पीडीएफ्स में से एक हम लोग का pdf होता है जिसको आप बढ़िया लेवल पे कह सकते हैं। अगर अच्छे से पढ़ते हो आप telegram चैनल पे जाकर के तो आपको अच्छा लगेगा। तो वहां इसे अच्छे से तैयार करें। यहाँ तो चूंकि टाइम बाउंड भी मैं हूँ, थोड़ा सा मुझे लग रहा है मेरा जो टाइम बहुत बढ़ जाता है तो मैं कहीं थोड़ा सीमित कर रहा हूँ अपने आप को। तो आप वहां पे अच्छे से तैयार कर लें, क्योंकि सारे वो वर्ड्स हैं जो आपके कंपटीशन में हमेशा काम आते हैं। तो अडामेंट, अडामेंट कौन होता है? कठोर, या अगर शुद्ध मैं कहूं तो ये बच्चों दृढ़। जो आदमी किसी चीज पर दृढ़ हो जाए वो अडामेंट है। जैसे आपने कोई निर्णय लिया है और लोग कहें नहीं नहीं आपका जो निर्णय है वो गलत है, लेकिन आप अपने निर्णय पर अडामेंट हैं, मीन्स आप अपने निर्णय पे क्या हैं, आप कठोर हैं, दृढ़ हैं आप, अर्थात आप उस निर्णय पर क्या हैं बच्चों, आप बुल हेडेड हैं, अर्थात बदल नहीं सकते निर्णय को। आप डॉग्ड हैं, बिल्कुल कट्टर हो चुके हैं। आप हार्ड हैं, सख्त हो चुके हैं। आप हार्ड नोज्ड हैं, अर्थात बहुत सख्त हैं। आप हार्ड हेडेड हैं, अर्थात पीछे नहीं हटने वाले हैं। आप हेड स्ट्रांग हैं, पीछे नहीं हटने वाले हैं। आप इमूवेबल हैं, आपके निर्णय से आपको डिगाया नहीं जा सकता है। आप इम्प्लैकेबल हैं, आपको हटाया नहीं जा सकता है। मीन्स आप अडामेंट हैं आप, ठीक है, दृढ़ हैं, सख्त हैं आप। नेक्स्ट वर्ड है आपका पिटीशन। पिटीशन क्या होता है? याचिका को कहते हैं ना। देखिए याचिका, जब कोई किसी कोर्ट में याचिका दायर करता है तो कहा जाता है उन्होंने एक पिटीशन फाइल की है। क्या किया उन्होंने? एक पिटीशन फाइल की है। मीन्स क्या दायर किया? एक याचिका दायर की है, एक अपील लगाई है उन्होंने, मीन्स एक याचिका दायर की है, यानी एक अपील लगाई उन्होंने, एक कंजुरेशन दायर किया, एक एंट्रिटी किया मीन्स प्रार्थना की है, एक प्ली दायर की है, याचिका दायर की है, एक सॉलिसिटेशन किया है मीन्स आग्रह किया है, एक सूट दायर किया है मीन्स याचिका दायर। ये सारे वर्ड्स आप जरूर देखिएगा, काम आएँगे EXAMS में आपको, ठीक है। तो पिटीशन, पिटीशन मीन्स याचिका। अभी पढ़ेंगे तो ये वर्ड्स और भी तैयार होंगे आपके। और ये लास्ट वर्ड्स आपके हैं स्प्लिंटर। स्प्लिंटर क्या होता है बच्चों? तोड़ना, यानी एक तरह से दो भागों में तोड़ देना। स्प्लिट आपको याद होगा, उससे से मिलता जुलता वर्ड है स्प्लिंटर आपका, ठीक है। तो तोड़ना मीन्स नॉर्मली अलग-अलग भागों में तोड़ देना, चिप कर देना, उसे तोड़ देना, फ्लेक कर देना, दो भागों में तोड़ देना, स्पाल कर देना, तोड़ देना, ठीक है। तो स्प्लिंटर तोड़ देना। कैपिचुलेशन इंपॉर्टेंट वर्ड है कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। कैपिचुलेशन कैपिचुलेट से बना बच्चों, ये वर्ड अगर आप जानते हो, कैपिचुलेट। एक मिनट बच्चों, एक मिनट, कैपी ये टी हो गया आपका और ये L A T E. Capitulate means होता है हार मान लेना, समर्पण कर देना, आत्मसमर्पण कर देना। उसी में आई ओ एन जोड़ा गया आपका, क्या बन गया? NOUN बन गया आपका ये कैपिचुलेशन, आत्मसमर्पण हो गया, ठीक है। मीन्स जब आप किसी को हैंड ओवर कर देते हैं, अर्थात सौंप देते हैं, हार मान लेते हैं, रेलिंक्विशमेंट कर लेते हैं, मीन्स अपनी इच्छा का त्याग कर देते हैं आप, रेंडिशन कर देते हैं, समर्पण कर देते हैं, सबमिशन कर देते हैं, झुक जाते हैं आप, सरेंडर कर देते हैं, समर्पण कर देते हैं आप, तो आप कैपिचुलेशन के शिकार हो जाते हैं, मीन्स एक तरह से आपने हार मान ली। तो कैपिचुलेशन हार मानने का कार्य। लास्ट वर्ड है आउस्ट, ठीक है। आउस्ट क्या करते हैं? स्पेशली पावर से, सत्ता से जब किसी को निकाल दिया जाता है, उसे एक्सट्रूड कर दिया जाता है, तो क्या कर दिया जाता है? उसे आउस्ट कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? आउस्ट, ठीक है। तो जब किसी को बैनिश कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, कास्ट आउट कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, डिसमिस कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, इजेक्ट कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, एक्सपेल कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, एक्सट्रूड कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, किक आउट कर दिया जाए, you can understand, kick out कर दिया जाए, थ्रो आउट, ये, ये नहीं होगा बच्चों, यहां पे ये होगा, ये टी एच आर ओ डब्ल्यू है, थ्रो आउट कर दिया जाए या टर्न आउट कर दिया जाए तो आप उसे क्या कर देते हैं, निकाल देते हैं, बाहर निकाल देते हैं। तो आउस्ट बाहर निकाल देना, ठीक है। तो आउस्ट याद कर लें, पदच्युत कर देना, निकाल देना। कैपिचुलेशन याद कर लें, मीन्स समर्पण, आत्मसमर्पण। स्प्लिंटर याद कर लें, मीन्स तोड़ देना उसको, किसी चीज को। पिटीशन याद कर लें, याचिका। अडामेंट याद कर लें, दृढ़, कठोर। कोएलिशन याद कर लें, एक ऐसी सरकार जो गठजोड़ वाली हो, जुड़ी हुई हो। नेमेसिस याद कर लें, मीन्स यहां पे विरोधी के रूप में, वैसे इनमें से में बदला या दंड भी होता है। इंडिक्ट याद कर लें, मीन्स आरोप लगाना। एनेक्सेशन याद कर लें, संयोजन, जोड़ को कहते हैं, स्पेशली टेरिटरी के सेंस में। प्रोट्रैक्टेड याद कर लें, जो दीर्घकालीन हो, लंबे समय से चला आ रहा हो, प्रोलॉन्ग्ड हो। डेडलॉक याद कर लें, जो स्टेलमेट हो, मीन्स गतिरोध के रूप में हो। फैक्शन याद कर लें, कोई ब्लॉक, कोई विंग जो हो, मीन्स कोई बलवा, कोई गुट हो, ठीक है। चलिए अब सीधे आते हैं जो हमारा मेन टारगेट है बच्चों, ये आपका आज का EDITORIAL है और बढ़िया है, पढ़ के अच्छा लगेगा। यदि वास्तव में आपके अंदर एनर्जी है, एंथुजियाज्म है कि हमको बढ़िया EDITORIAL पढ़ने को मिले, तो ये उनमें से एक होगा बच्चों जो पढ़ करके आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। शुरू करते हैं। तो हेडिंग आपकी है यूनिटी फॉर पावर। यूनिटी मतलब मेल, यानी मिलाप, यानी किसी से एकता, जानते हैं आप ना। तो यूनिटी फॉर पावर, यहां पावर में शक्ति नहीं बच्चों, पावर मीन्स पॉलिटिक्स के सेंस में ये होता है सत्ता, गवर्नेंस जिसको आप कहते हैं। तो यूनिटी फॉर पावर यानी सत्ता के लिए यूनिटी मीन्स एकजुटता, मिलाप, एकता, ठीक है। यूनिटी यानी अगर शुद्ध भाषा में एक वर्ड यूज करें तो ये वर्ड आप जानते हैं सॉलिडरिटी मीन्स एकजुटता। इजराइल्स यूनिटी गवर्नमेंट यानी इजराइल की यूनिटी गवर्नमेंट यानी मिली जुली सरकार, मेल मिलाप से बनी हुई सरकार पर, इजराइल की सरकार पर यह आपका EDITORIAL लिखा गया है।
करें Israel's rival factions have ended a deadlock. मैं फिर कहूंगा Word-power के लिहाज से भी बहुत बढ़िया आपको EDITORIAL मिलेगा, अच्छे अच्छे कंपटीशन के वर्ड्स आपको मिलेंगे इसमें। By joining hands but challenges remain. सबसे पहले हम इस लाइन को पार्स करते हैं, अर्थात पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूप में देखते हैं कौन-कौन से वर्ड्स इसमें पार्ट्स ऑफ स्पीच में दिए गए हैं। इजराइल्स, जब जैसे अपस्ट्रॉफी आपने एस देखा ना, तुरंत समझ जाए बच्चों यह कौन सा NOUN है आपका, पॉजिटिव केस का NOUN है, ठीक है, तो ये पॉजिटिव केस का NOUN हो गया। राइवल फैक्शंस, फैक्शंस क्या है, एस जुड़ करके यहां पे NOUN है। फैक्शंस में गुट, गुट समझते होंगे, जायज बात है, लोगों का गुट होगा, कलेक्टिव NOUN की तरह यूज होगा। और तो अगर ये NOUN है तो राइवल क्या हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, ADJECTIVE. तो ये आपका पॉजिटिव केस का NOUN हुआ। राइवल क्या हो गया, ADJECTIVE हो गया। फैक्शंस क्या हुआ, NOUN हो गया। हैव इंडेड, समझते हो बिल्कुल आसान, हैव या VERB के रूप में ऑक्सिलरी VERB है, मींस हेल्पिंग VERB है। अगर ये हेल्पिंग VERB है तो ये VERB की थर्ड फॉर्म ईडी के साथ हो जाएगी। ए बिल्कुल आसान है, समझ गए होंगे, आर्टिकल है जो ADJECTIVE के अंतर्गत रखा जाता है। डेडलॉक, अ के बाद सीधे डेडलॉक है, बाई तो आगे हो गया आपका, इसका मतलब स्पष्ट है डेडलॉक क्या हो जाएगा, एक NOUN हो जाएगा। किसके सेंस में, स्टेल मेट के सेंस में, स्टैंड स्टिल के सेंस में, एक ऑब्स्टिकल के सेंस में, या कोई ऑब्स्ट्रक्शन के रूप में, कोई हर्डल हो, मीन्स कोई अवरोध हो, कोई बॉटलनेक हो, इस सेंस में आप डेडलॉक का NOUN के रूप में प्रयोग करेंगे। बाय ज्वाइनिंग, बाय क्या हो जाएगा, प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के बाद ज्वाइन आ नहीं सकता था, क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद हर हाल में आपको क्या चाहिए बच्चों, NOUN या NOUN फ्रेज चाहिए। अब ज्वाइन VERB होती है तो ज्वाइन में आईएनजी जोड़ करके जीरंड बना दिया गया, और जीरंड किसकी तरह काम करता है, एक NOUN की तरह, जिस जीरंड को हम वर्बल NOUN के नाम से भी जानते हैं। तो ज्वाइनिंग यहां किस रूप में हो गया, NOUN के रूप में, जीरंड के रूप में। Hands out, joining hands, hands क्या है बच्चों, बिल्कुल आसान है, अंग है आपके, मीन्स क्या है आपका, ये NOUN हो गया आपका। बट आप जानते हैं यहां पे चूंकि क्लॉज को जोड़ रहा है, इसका मतलब ये बट यहां क्या है आपका, कंजंक्शन हो गया। चैलेंजेस, चैलेंज यहां VERB नहीं बच्चों, बट के बाद कैसे सीधे VERB आ जाएगी यहां पे। चैलेंजेस क्या है, चुनौतियां, यानी अब्स्ट्रैक्ट NOUN हो गया यहां पर आपका ये, और रिमेन तब क्या हो गई आपकी, VERB हो गई आपकी, ठीक है। ये एक एक शब्द ऐसे मैंने पास किया, आप भी धीरे धीरे करें, आदत डालें इसकी। बच्चों इसका जो टोन है आपका वो एक कहते हैं ना, ये है आपका, देखें सजेस्टिव है, या अगर बेहतर वर्ड यूज करना चाहते हैं थॉटफुल है। इसमें आपको एक सजेशंस की तरह कई सारी चीजें समझाई गई हैं कि ऐसे लोग जो कभी किसी का विरोध करते थे वो लोग समर्थन करने लगते हैं तो आगे उसका परिणाम क्या हो सकता है। ये कुछ सजेशंस के रूप में आपको समझाया गया, इसलिए हम इसके टोन को क्या मान सकते हैं, सजेस्टिव टोन मान सकते हैं। सामरिक रूप में आप कह सकते हैं यह बेंजामिन नेतन्याहू जो इजराइल के इस समय भी राष्ट्रपति हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं सॉरी, वहाँ उनके ऊपर ही पूरा है। जहाँ जिस इजराइल में तीन बार एक ही साल में बच्चों तीन बार चुनाव हुए और ये तीनों बार हुए चुनाव इन या नॉन कंक्लूसिव थे, मींस क्या थे, अनिर्णायक थे, अनिर्णित थे, इनडिसाइसिव थे, अर्थात उनका कोई निर्णय नहीं निकल, नहीं निकल पाया था। तो जब अगली बार लास्टली अभी जो इस चुनाव को फाइनल किया गया, उस चुनाव में क्या हुआ, फिर से उनकी प्रॉब्लम्स आई, तो फिर उन्हें उस विरोधी का साथ मिला जो कभी उनका मुखर यानी वोकल अपोनेंट हुआ करता था, उनका विरोधी हुआ करता था, लेकिन उसने उनसे हाथ मिलाया और अभी इन लोगों ने मिल करके वहाँ पे क्या बना ली है, सरकार बना ली है। लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू पर कई सारे ब्राइबरी वगैरह के करप्शन के क्या लगे हैं, आरोप लगे हैं। अब ये आरोप 24 मई को, इसी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई को कोर्ट में उसकी हियरिंग होने वाली, मींस उसकी सुनवाई होने वाली है। अब आप इमेजिन करिए बच्चों कि अगर उस सुनवाई में कोर्ट बेंजामिन नेतन्याहू को दोषी करार देती है तो इजराइल की पोजीशन फिर से अनस्टेबल हो जाएगी। क्या हो जाएगी, अस्थिर हो जाएगी। कहीं न कहीं टेम्पोरली वो इस कंडीशन की तरफ जाएगी कि शायद फिर से वहाँ पर क्या कराना पड़े, चुनाव कराना पड़े। This is a unity for power, यानी ये लोग सब लोग जो पार्टियाँ मिली दोनों, ये इसलिए मिली हैं ताकि इस प्रकार की अनिर्णय या अनिर्णायक अवस्था से इजराइल को क्या किया जा सके, बाहर ले जा सके। वहाँ पे आप जानते होंगे फिलिस्तीन का मसला चल रहा है, जहाँ पे वो एनेक्सेशन चाहते हैं वेस्ट BANK के टेरिटरी का, जिस पर जो उनके विरोधी हैं वो तैयार नहीं हैं। और ये देखना है कि अगर ये फैसला, ये बिड, इस पर बेंजामिन नेतन्याहू अड़े रहते हैं कि नहीं हम अपने फैसले पर कायम रहेंगे, तो उनके जो विरोधी जो अभी उनका साथ दे रहे हैं वो उनका साथ देते हैं या फिर से ये दोनों पार्टियाँ क्या हो जाती हैं, अलग हो जाती हैं। ठीक है, पढ़ते हैं आज का editorial, unity for power Israel's unity government. ठीक है, चलिए देखते हैं।
इजराइल्स राइवल फैक्शंस, समझते होंगे इजराइल के जो राइवल फैक्शन, राइवल मींस प्रतिद्वंदी बच्चों, अपोनेंट, फैक्शंस गुट, जो पार्टियों से टूटे हुए अलग-अलग गुट्स होते हैं वो फैक्शंस होते हैं। तो इजराइल के जो प्रतिद्वंदी गुट हैं हैव इंडेड, इन गुटों ने क्या कर लिया है, समाप्त कर दिया है। क्या समाप्त कर दिया है? और डेडलॉक, यानी उस स्टेल मेट को, अर्थात उस स्टैंड स्टिल अवस्था को, कौन सी अवस्था, यानी उस गतिरोध की अवस्था का उन्होंने अंत कर दिया है। और कैसे अंत किया उसका? बाय ज्वाइनिंग हैंड्स, एक दूसरे से हाथ मिलाकर, यानी एक दूसरे से हाथ मिला लिया, यानी एक दूसरे के सहयोग करने के लिए तैयार हो गए। और इस तरीके से इजराइल का जो डेडलॉक था, गतिरोध, गतिरोध था, उसको क्या कर दिया, have ended, present perfect tense का प्रयोग किया गया है, उसको समाप्त कर दिया है। बट लेकिन, यानी गतिरोध तो समाप्त कर दिया है, बट लेकिन चैलेंजेस, जो चुनौतियाँ हैं, रिमेन, वो चुनौतियाँ अभी भी क्या हैं, बनी हुई हैं। चैलेंजेस प्लूरल था, इसलिए VERB भी देखिए क्या ली गई है, प्लूरल ली गई। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। इजराइल्स न्यू यूनिटी गवर्नमेंट, बिल्कुल आसान समझ रहे होंगे, पॉजिटिव केस है, न्यू आप जानते हैं ADJECTIVE है, यूनिटी गवर्नमेंट या कंपाउंड NOUN के रूप में है आपका। इजराइल की जो नई यूनिटी गवर्नमेंट यानी जो मिली जुली सरकार है, कह सकते हैं ना कोएलिशन की, नहीं, इजराइल की जो नई नई मिली जुली सरकार है, विच, विच किसके लिए है, गवर्नमेंट के लिए। तो तुरंत देखिए रिलेटिव PRONOUN क्या हो गया, सिंगुलर हो, हो गया ना। तो इजराइल की जो नई मिली जुली सरकार है, विच, अभी VERB नहीं आई, ध्यान रखिएगा बच्चों, which has ended a protracted political deadlock, समझ रहे होंगे, डेडलॉक NOUN है तो पॉलिटिकल क्या हो गया आपका, पॉलिटिकल क्या हो गया, ADJECTIVE, प्रोट्रैक्टेड भी क्या हो गया, थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल के रूप में ADJECTIVE. तो जिस गवर्नमेंट ने हैज एंडेड समाप्त कर दिया है अ प्रोट्रैक्टेड, एक दीर्घकालीन पॉलिटिकल राजनीतिक डेडलॉक अवरोध को, गतिरोध को, यानी इस गवर्नमेंट ने नई नई जो यूनिटी गवर्नमेंट है इसने क्या किया, उस लंबे समय से प्रोट्रैक्टेड, लंबे समय से चले आ रहे राजनीतिक गतिरोध को क्या कर दिया है, क्या कर दिया, इंडेड, उसे समाप्त कर दिया है। आफ्टर, कब समाप्त किया, after three inconclusive elections. Inconclusive means that doesn't have any kind of decision, नहीं जिसका कोई निर्णय न हो पाता हो वो इनकॉन्क्लूसिव होता है। कब ये डेडलॉक समाप्त हुआ बच्चों, आफ्टर थ्री इनकॉन्क्लूसिव इलेक्शन, तीन इनकॉन्क्लूसिव इलेक्शंस के बाद, नहीं तीन इनकॉन्क्लूसिव मींस डिसाइसिव। इनडिसाइसिव मींस अनिर्णायक। तो तीन अनिर्णायक इलेक्शंस के बाद वो डेडलॉक क्या हुआ, समाप्त हुआ। और ये तीन अनिर्णायक जो चुनाव हुए, इलेक्शंस हुए, ये कब हुए? इन अ ईयर, एक साल में। एक साल में वहां कितनी बार चुनाव हुआ? तीन बार। इसके बाद जाकर के वहां का जो प्रोट्रैक्टेड पॉलिटिकल डेडलॉक था, इंडेड, वो क्या हुआ, समाप्त हुआ। अर्थात दीर्घकालीन राजनीतिक गतिरोध क्या हो गया, समाप्त हो गया। इज, अब देखिए बच्चों, ये इज है, ये इस किसके लिए पता है ना, इजराइल्स न्यू यूनिटी गवर्नमेंट, यहां पे VERB आपको मिल रही है। तो इजराइल की वो नई जो मिलीजुली सरकार है, इज लाइकली, संभावना है क्या, टू ओवरसी, कि वो निगाह में रखेगी। किस चीज को निगाह में रखेगी, किस चीज को उसे देखना पड़ेगा, क्या चीज देखने की संभावना है, वर्सेनिंग टेंशंस। टेंशंस NOUN है तो इसके पहले वर्सनिंग ADJECTIVE हो जाएगा आपका, यानी वर्सेनिंग टेंशंस को उस सरकार को देखना है। वर्सेनिंग वर्स से बनाए बच्चों, देखें ये देखें आप, वर्स, वर्स मीन्स बुरा, बदतर, एन जोड़ दिया VERB हो गई आपकी। शार्ट छोटा, ई एन जोड़ दिया VERB हो गई आपकी। ब्लैक काला, ई एन जोड़ दिया ब्लैक एन काला कर देना, VERB हो गई आपकी। व्हाइट सफेद, एन जोड़ दिया, ई पहले से है, व्हाइटन सफेद कर देना हो गया आपका। और भी वर्ड्स स्ट्रेंथन होता है, मीन्स ऐसे वर्ड्स लास्ट में ई एन या एन जोड़ करके VERB बना दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये शब्द आपका है आपके पास, ठीक है। करें is likely to oversee worsening tensions, यानी इस सरकार को क्या देखने की संभावना है, वर्सेनिंग टेंशन, बदतर होते हुए तनाव, यानी बिगड़ते हुए तनावों को देखना है विद द पैलेस्टीनियंस। किनके साथ बिगड़ता हुआ तनाव, किसके साथ बदतर होते हुए तनाव को देखना है, विद द पैलेस्टीनियंस मींस फिलिस्तीनियों के साथ देखना है। एज, क्यों तनाव बढ़ेगा ये, क्योंकि एनेक्सेशन ऑफ जीविश सेटलमेंट्स, क्योंकि जीविश सेटलमेंट्स यानी जो ज्यू यानी यहूदी लोग हैं उनके सेटलमेंट्स होने हैं in the occupied West Bank, यह स्थान का नाम है, यानी वेस्ट BANK जो टेरिटरी है, यानी वेस्ट BANK में जो ऑक्यूपाइड, ऑक्यूपाइड समझते होंगे अधिग्रहित, यानी एक तरह से आपके अधिकार में जो दी गई हो, यानी वेस्ट BANK जो कि ऑक्यूपाइड है वहां पर जेविश सेटलमेंट्स होने हैं, यानी यहूदियों का सेटलमेंट्स होना, उनको व्यवस्थित करना है।
उस वेस्ट BANK का जो एनेक्सेशन है, अर्थात जो उसका संयोजन है, जो मिलाने का कार्य है, is high on Prime Minister Benjamin Netanyahu's agenda. यानी बेंजामिन नेतन्याहू के एजेंडा में, उनके कार्य सूची में ये हाई है, यानी बहुत महत्वपूर्ण उनके लिए है कि वेस्ट BANK का वो क्या करें, एनेक्सेशन करें, मीन्स उसको संयोजित करें। कौन सा एनेक्सेशन? ऑफ जेविश सेटलमेंट्स, जहां पर उन्हें यहूदियों को क्या करना है, सेटलमेंट्स करना है। बिल्कुल वैसे ही जैसे मोदी जी सरकार में आए थे तो उन्होंने कहा था हमें कश्मीर में ब्राह्मणों को क्या करना है, पुनर्स्थापित करना है। वैसे ही वेस्ट BANK को बेंजामिन नेतन्याहू को संयोजित करना है उस टेरिटरी को, ताकि वहां पर यहूदियों को क्या किया जा सके, सेटल किया जा सके, उन्हें स्थापित किया जा सके। ठीक है, चलिए एक फिर से देख लेते हैं एक बार ये। यानी इजराइल की जो नई मिलीजुली सरकार है, which has ended a protracted political deadlock, जिसने उस दीर्घकालीन राजनीतिक गतिरोध को क्या कर दिया है, समाप्त कर दिया है। आफ्टर थ्री इनकंक्लूसिव इलेक्शंस, और ये गतिरोध कब समाप्त हुआ? तीन अनिर्णित चुनावों के बाद समाप्त हुआ। जो तीन चुनाव कब हुए? एक साल में हुए। और ये सरकार जो है, ये जो इजराइल की नई मिलीजुली सरकार है, इज लाइकली टू ओवरसे, इसे कहीं न कहीं अपनी निगाह में रखना होगा उस वर्सनिंग टेंशंस को, अर्थात बिगड़ते हुए माहौल को, तनाव को, विद द पैलेस्टीनियंस, किनके साथ बिगड़ता हुआ माहौल? फिलिस्तीनियों के साथ। क्यों? एज, क्योंकि annexation of Jewish settlements in the occupied West Bank, यानी जो ऑक्यूपाइड वेस्ट BANK है, यानी अधिग्रहित जो वेस्ट BANK है, वहां पर एनेक्सेशन का कार्य करना, संयोजन का कार्य करना है। किस लिए? क्योंकि वहां पर यहूदियों को क्या करना है, स्थापित करना है। और ये जो एनेक्सेशन का कार्य है, जोड़ने का, उन टेरिटरीज को जोड़ने का जो कार्य है, इज हाई, वो बहुत महत्वपूर्ण है on Prime Minister Benjamin Netanyahu's agenda. किसमें बहुत महत्वपूर्ण है? बेंजामिन नेतन्याहू के एजेंडा में, उनकी कार्य सूची में ये एनेक्सेशन का कार्य बहुत महत्वपूर्ण है। और चूंकि एनेक्सेशन वो करना चाहते हैं, इसलिए वर्सनिंग टेंशंस, हर हाल में स्थितियां क्या होंगी और तनावपूर्ण होंगी, किनके साथ? विद द पैलेस्टीनियंस, मीन्स फिलिस्तीनियों के साथ। ठीक है, वर्ड्स अगर देख लें आप जल्दी से, वर्ड्स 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 हो गए आपके यहाँ पे, राइवल प्रतिद्वंदी, अपोनेंट आपका, फैक्शंस कोई ब्लॉक कोई विंग आपका, गुट, डेडलॉक बढ़िया वर्ड बच्चों, डेडलॉक कोई स्टेलमेट, कोई भी ऑब्स्टिकल, कोई बॉटलनेक मीन्स गतिरोध, रिमेन बने रहना, प्रोट्रैक्टेड याद कर लें, प्रोट्रैक्टेड दीर्घकालीन, लंबे समय से चला आ रहा। डेडलॉक याद हो गया, गतिरोध, हर्डल। इनकंक्लूसिव मीन्स अनिर्णित, इनडिसाइसिव जिसका कोई निर्णय न निकल पाया हो। लाइकली जिसकी पॉसिबिलिटी हो, संभावना हो। ओवरसी पर्यवेक्षण में रखना मीन्स उस पर निगाह रखना। वर्षनिंग बिगड़ते हुए, बदतर होते हुए। टेंशन्स तनाव, हालात। पैलेस्टीनियंस फिलिस्तीनियों के लिए यूज किया गया है। एनेक्सेशन एमेलगमेट करने का कार्य, कंबाइन करने का कार्य, जोड़ने का कार्य। जेविश सेटलमेंट्स यहूदियों को पुनः स्थापित करने का कार्य। ऑक्यूपाइड जो आपने अपने कब्जे में ले रखा हो, ऑक्यूपाई कर रखा हो। वेस्ट BANK का स्थान हो गया। और एजेंडा कार्य सूची, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Mister Netanyahu, Israel's longest serving leader who just began his fourth consecutive term, has, ये हैज किसके लिए आया होगा बच्चों? मिस्टर नेतन्याहू के लिए आया। क्यों? क्योंकि ये जो है ना इजराइल्स लॉन्गेस्ट सर्विंग लीडर, ये किसके लिए है? ये मिस्टर नेतन्याहू के लिए हो गया। ये क्या है, मैंने कल भी बताया था, ये केस इन अपोजिशन हो गया जो मिस्टर नेतन्याहू के बारे में बताया जा रहा है। क्या बताया गया कि मिस्टर जो नेतन्याहू हैं इजराइल्स लॉन्गेस्ट सर्विंग लीडर, यानी इजराइल की सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले लीडर, नेता रहे हैं। हु, ये भी उन्हीं के बारे में है ADJECTIVE क्लास के रूप में। हु जस्ट बिगैन, जिन्होंने अभी अभी शुरू किया है हिज फोर्थ कॉन्सेक्यूटिव टर्म, अपना चौथा लगातार, कॉन्सेक्यूटिव मींस कंटिन्यूअस, अपना लगातार चौथा कार्यकाल, टर्म मींस कार्यकाल, अपना लगातार चौथा कार्यकाल उन्होंने क्या किया है, शुरू किया। किन्होंने? मिस्टर नेतन्याहू ने। उन मिस्टर नेतन्याहू को हैज ऑलरेडी इनिशिएटेड, है ना, ऑलरेडी पहले ही, हैज हेल्पिंग VERB के बाद तुरंत ऑलरेडी का प्रयोग करें, ठीक है। उन्होंने पहले से ही इनिशिएटेड क्या कर रखा है, शुरू कर रखा है, बिगिन कर रखा है डिस्कशंस। क्या शुरू कर रखा है? डिस्कशंस, यानी उन्होंने बातचीत शुरू कर रखी है ऑन दिस प्लान। डिस्कशन के साथ देखिए ऑन का प्रयोग है, इस प्लान पर, इस योजना पर उन्होंने पहले से ही डिस्कशंस क्या कर रखे हैं, इनिशिएटेड, शुरू कर रखे हैं, ठीक है। किस योजना पर बच्चों? वेस्ट BANK की जो टेरिटरी है उसके एनेक्सेशन के लिए, अर्थात उसको जोड़ करके वहां जेविश सेटलमेंट्स करने के लिए, अर्थात यहूदियों को वहां पर बसाने के लिए, उनको स्थापित करने के लिए, इस प्लान पर उनका डिस्कशन जो है हैज ऑलरेडी इनिशिएटेड, उन्होंने पहले से ही शुरू कर रखा है। किन्होंने? मिस्टर नेतन्याहू ने। कौन से मिस्टर नेतन्याहू? जो इजराइल के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले नेता रहे हैं, जिन्होंने अभी हाल ही में तुरंत अपना चौथा लगातार कार्यकाल टर्म क्या किया है, शुरू किया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
द मैन, यहां से देखिए अच्छी लाइन है बच्चों, वो आदमी बिहाइंड, देखिए VERB नहीं आई बच्चों, अर्थात हु इज बिहाइंड कह सकते हैं। द मैन, वह आदमी, who is behind the revival of the political fortunes of Mister Netanyahu. छोटे-छोटे शब्दों में पढ़ेंगे तो आपके लिए समझना आसान हो जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ एक बार आपको पढ़ा सकता हूँ, लेकिन आप जब pdf इसका लें तो आप कई बार पढ़ें, दो बार तीन बार पढ़ें, और अपनी लाइफ को इंग्लिश में अच्छा बनाना है तो जरूर पढ़ें आप। चलिए फिर से देखते हैं। द मैन, वह आदमी, बिहाइंड जो पीछे है, किसके पीछे है, द रिवाइवल, पुनर्जीवन के देने के पीछे, यानी पुनः जीवन देने के पीछे जो आदमी है, किस चीज को पुनः जीवन देने के पीछे, ऑफ द पॉलिटिकल फॉर्च्यून, यानी राजनीतिक भविष्य, नहीं राजनीतिक फॉर्च्यून्स, राजनीतिक को एक तरह से अवसर कह सकते हैं, नहीं राजनीतिक अवसर पुनः देने के पीछे जो आदमी है, ऑफ मिस्टर नेतन्याहू, किसको राजनीतिक अवसर देने के पीछे, मिस्टर नेतन्याहू को। उल्टा बोले बच्चों, मिस्टर नेतन्याहू को पॉलिटिकल फॉर्च्यून्स, राजनीतिक रूप से अवसर देने के लिए, पुनः अवसर देने के लिए उसके पीछे जो आदमी है, कौन सा आदमी बच्चों, हु हैज बीन इंडिक्टेड। ये हु हैज बीन इंडिक्टेड किसके लिए है, मिस्टर नेतन्याहू के लिए है, ठीक है। हु हैज बीन इंडिक्टेड, जिन्हें इंडिक्ट किया गया, जिन पर आरोप लगाया गया है, फॉर करप्शन, किससे, इसका भ्रष्टाचार का। फिर से देखें आप, यानी द मैन, वह आदमी, behind the revival of the political fortunes of Mister Netanyahu, जो मिस्टर नेतन्याहू के राजनीतिक भविष्य को फिर से नया जीवन देने के पीछे है। कौन mister Netanyahu? Who has been indicted for corruption, जिन पर भ्रष्टाचार का क्या लगा है, आरोप लगा है, उनके पीछे जो आदमी है, उनको पुनः राजनीतिक अवसर देने के पीछे जो आदमी है, वाज, वो कौन था, was his one time nemesis, कभी एक समय में वो आदमी उनका क्या हुआ करता था, नेमेसिस हुआ करता था, मीन्स उनका विरोधी हुआ करता था, दुश्मन हुआ करता था। कौन? बेनी गैंट्ज। क्या नाम है बच्चों? बेनी गैंट्ज, जो कभी उनका विरोधी हुआ करता था, was his one time nemesis, कभी उनका विरोधी हुआ करता था, आज वही आदमी मिस्टर नेतन्याहू को क्या दे रहा है, the revival of the political fortunes, यानी उन्हीं के राजनीतिक भविष्य को फिर से रिवाइव कर रहा है, उन्हें फिर से स्थापित कर रहा, पुनः शक्ति ताकत दे रहा है।
और ये बेनी गैंट्स कौन है बच्चों? फिर से केस इन अपोजिशन उनके बारे में बताया गया। ये बेनी गैंट्स हैं leader of the centrist blue and white party, यानी ये पार्टी का नाम है ब्लू एंड व्हाइट। जैसे आप यहाँ वामपंथी कहे जाते हैं ना, वैसे वहाँ पर भी हैं सेंट्रिस्ट यानी मध्यमार्गी ब्लू एंड व्हाइट पार्टी, यानी ये पार्टी का नाम है। जैसे आपके यहाँ कांग्रेस है, भाजपा है, सपा बसपा है, वैसे वहाँ ब्लू एंड व्हाइट पार्टी है, ठीक है। यानी ये बेनी गैंट्स जो हैं, जो कि centrist blue and white party के नेता लीडर हैं, इन्होंने जो कभी मिस्टर नेतन्याहू के क्या हुआ करते थे, शत्रु हुआ करते थे, विरोधी हुआ करते थे, इन्होंने ही मिस्टर नेतन्याहू को रिवाइवल दिया है उनके पॉलिटिकल फॉर्च्यून्स में। कौन से मिस्टर नेतन्याहू को? Who has been indicted for corruption, जिन पर क्या लगाया गया है, भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया है। The former army chief of staff entered politics with the sole mission to oust the Likud party head from office and proposed legislation to set term limits for the premier. बढ़िया लाइन है बच्चों, आपको पता है ये former army chief of staff कौन है? This is Benny Gantz. कौन? बेनी गैंट्स। ये जो former army chief of staff हैं, एंटर्ड पॉलिटिक्स, इन्होंने पॉलिटिक्स में क्या किया था, प्रवेश किया था with the sole mission. Mission क्या है? NOUN, तो उसके पहले सो, पीछे सोल क्या है? ADJECTIVE. सोल मींस इकलौता, अकेला, यानी उन्होंने पॉलिटिक्स में प्रवेश किया विद द सोल मिशन, अपनी इकलौते उद्देश्य, लक्ष्य के साथ। कौन सा लक्ष्य था बच्चों? ये इंफिनिटिव हो गया, टू आउस्ट, निकालने के लक्ष्य के साथ। कहां से निकाल, किसको निकालने के लक्ष्य के साथ? द लिकुड पार्टी हेड, यानी लिकुड पार्टी हेड अर्थात बेंजामिन नेतन्याहू, यानी बेंजामिन नेतन्याहू जो लिकुड पार्टी के हेड हैं अर्थात उसके मुखिया हैं, उनको निकालने के उद्देश्य से उन्होंने पॉलिटिक्स में प्रवेश किया था, जिनका इकलौता उद्देश्य यही था कि वो बेंजामिन नेतन्याहू को फ्रॉम ऑफिस यानी सत्ता से क्या कर देंगे, निकाल देंगे। इसी इकलौते उद्देश्य के साथ ये जो former army chief of staff थे, इन्होंने पॉलिटिक्स में क्या किया था, प्रवेश किया। समझ गए होंगे कि वो बेंजामिन नेतन्याहू को एक तरह सत्ता से बेदखल कर देंगे, इसी उद्देश्य के साथ पार्टी में आए वो राजनीति में। एंड प्रपोज्ड, और उन्होंने क्या किया, ये प्रस्ताव किया लेजिस्लेशन, ऐसे कानून का, to set term limits. Term limits क्या होती है बच्चों?
टर्म लिमिट्स होती है कार्यकाल की अवधि। क्या होती? कार्यकाल की एक सीमा, अवधि। यानी उन्होंने एक प्रपोज लेजिस्लेशन, एक कानून, एक प्रावधान का प्रस्ताव रखा टू सेट टर्म लिमिट्स, ताकि एक सीमा निर्धारित कर दिया, सेट कर दिया, स्थापित कर दी जाए for the premier. The premier किसके लिए? द प्रीमियर। प्रीमियर मीन्स बच्चों समझते हैं प्राइम मिनिस्टर को कहते हैं, मीन्स प्रधानमंत्री या केवल किसी का कोई प्रधान है, मुखिया है, वो प्रीमियर होता है। ये लाइन यहां से फिर देख लें आप। करें the former army chief of staff, former army chief of staff समझते हैं बच्चों, सेना के मुखिया, जैसे आपके यहां व्हाट व्हाट मैं नाम भूल रहा हूं, तो उनको नियुक्त किया था ना मोदी सरकार ने। तो विद द सोल मिशन, यानी the former army chief of staff entered politics, easy है, उन्होंने राजनीति में प्रवेश किया। विद द सोल मिशन, यानी किसके साथ? एक लक्ष्य के साथ। कौन सा लक्ष्य? टू आउस्ट, कि उन्हें निकाल देंगे। वो किनको निकाल देंगे? The Likud party head from office, यानी लिकुड पार्टी के हेड बेंजामिन नेतन्याहू को सत्ता से बेदखल कर देंगे। एंड प्रपोज्ड लेजिस्लेशन, और उन्होंने एक प्रावधान का भी प्रस्ताव रखा टू सेट टर्म लिमिट्स, कि एक सीमा निर्धारित कर दी जाए, किसकी? फॉर द प्रीमियर, प्रधानमंत्री के टर्म लिमिट्स, कार्यकाल के लिए। यानी प्रधानमंत्री के कार्यकाल की एक लिमिट निर्धारित कर, सीमा निर्धारित कर दी जाए कि वह इसके बाद अब दोबारा नहीं हो सकते हैं। ठीक है, चलिए वर्ड्स देख लेते हैं जल्दी से। मेन क्या है वर्ड्स देखना बच्चों, कि आपको इसका फायदा क्या मिला। लॉन्गेस्ट समझते होंगे, सबसे अधिक। अगर आपके मन में आए सर सुपरलेटिव डिग्री द नहीं लगा है, लेकिन ध्यान से देखिए सुपरलेटिव डिग्री के पहले पॉजिटिव केस का प्रयोग हुआ है। जब पॉजिटिव केस का प्रयोग होता है द नहीं लगाते हैं आप। यहां एक प्रयोग बच्चों, who just began, British English में हु हैज जस्ट बिगन होना चाहिए, बट अमेरिकन इंग्लिश में पास्ट इंडेफिनिट का जस्ट के साथ प्रयोग किया जाता है। अगर आप अच्छे राइटर्स को पढ़ेंगे तो एक प्रयोग किया जाता है। कॉन्जिक्यूटिव मीन्स कंटिन्यूअस, क्या बोलेंगे कंजिक्यूटिव को? कंटिन्यूअस। आप अक्सर सुन कंजिक्यूटिव शॉट्स, यानी लगातार शॉट्स लगाए गए, ये कंजिक्यूटिव होता है। टर्म यहां पे किस चीज के लिए? कार्यकाल के लिए है। इनिशिएटेड, बिगेन, शुरुआत किया, स्टार्ट किया। डिस्कशंस, किसी चीज पे चर्चा करने का कार्य। रिवाइवल, पुनर्जीवन, यानी एक तरह से पुनः स्थापित करने का कार्य, पुनः अस्तित्व में ले आने का कार्य। पॉलिटिकल फॉर्च्यून्स, राजनीतिक भविष्य, राजनीतिक अवसर। इंडिक्टेड, जिन पर आरोप लगाया गया था। पैसिव वॉइस देखिए, हैज बीन प्लस VERB की third form, passive voice. Corruption आप जानते हैं, करिएगा मत कभी बस। वन टाइम नेमेसिस, जो कभी एक समय में उनके दुश्मन, उनके विरोधी हुआ करते थे।
सोल मिशन, इकलौता उद्देश्य, जैसे आपका सोल मिशन होना चाहिए कि हमको जॉब करनी है बच्चों, ठीक है, हर हाल में जॉब करनी, क्योंकि जो जॉब लेस हैं उनकी कंडीशन इस लॉकडाउन में आप देख रहे होंगे, इसलिए जॉब जरूर करिएगा। आउस्ट निकाल देना, बाहर निकाल देना, एक्सट्रूड कर देना, एक्सक्लूड कर देना। ये लिक्विड पार्टी पार्टी है यहां पे। फ्रॉम ऑफिस सत्ता से, legislation provision, law book means कानून प्रावधान, सेट स्थापित करना, टर्म लिमिट्स कार्यकाल की सीमा, for the premier, premier means यहां पे प्रधानमंत्री, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये आपका है second last. In his election campaigns, अभी कैंपेन्स वगैरह तो आसान होना चाहिए जो बच्चे रेगुलर पढ़ रहे होंगे, यानी अपने चुनावी अभियान में, कैंपेन यहां क्या हो गया बच्चों, election campaign, compound noun, his क्या है, possessive case. In his election campaigns यानी अपने चुनावी अभियान में, एंड और during difficult coalition negotiations, and during, during means के दौरान, किसके दौरान, डिफिकल्ट कठिन, पेचीदा जिसको आप कहते हैं, कोएलिशन निगोशिएशंस, कोएलिशन में गठजोड़ और निगोशिएशंस वार्ता, यानी जब साथ साथ गठजोड़ के रूप में वार्ताएं होती थीं, पेचीदा वार्ताएं होती थीं, उसके दौरान, और हिज इलेक्शंस कैंपेन्स और अपने चुनावी अभियानों में मिस्टर गैंट्ज, याद है ना मिस्टर बेनी गैंट्ज, ये जो मिस्टर गैंट्ज थे वाज अडामेंट, अडामेंट याद हो गया, वो बहुत दृढ़ थे किस चीज के लिए, दैट की ही वुड नेवर वर्क, कि वो कभी भी कार्य नहीं करेंगे अंडर अ प्राइम मिनिस्टर, एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर के अधीन हु फेस्ड क्रिमिनल चार्जेस, जिसने किस चीज का सामना किया हो, क्रिमिनल चार्जेस यानी आपराधिक आरोपों का, यानी जिस पर आपराधिक आरोपों का सामना किया हो, ऐसे प्रधानमंत्री के अंडर में वो कभी भी कार्य नहीं करेंगे। ऐसे का, ऐसा मतलब इस चीज के लिए मिस्टर गैंट्ज क्या थे बच्चों, अडामेंट थे, मींस क्या थे, बिल्कुल दृढ़ थे। कब, अपने कोएलिशन निगोशिएशंस के दौरान और इलेक्शन कैंपेन्स के दौरान। यहीं तक देख ले बच्चों, ये समझ रहे होंगे बच्चों आप, पॉलिटिक्स है, कुछ भी हो सकता है, यानी चुनावी जो कैंपेन्स थे उसके दौरान और निगोशिएशंस के दौरान वो क्या कहते थे कि ऐसे प्राइम मिनिस्टर के अधीन वो कभी कार्य नहीं करेंगे जिस प्राइम मिनिस्टर को क्रिमिनल चार्जेस को क्या करना पड़ा हो, सामना करना पड़ा हो। मीन्स बेंजामिन नेतन्याहू के अधीन अंडर में वो कभी काम नहीं करेंगे, ऐसा वो चुनावी अभियानों में कहा करते थे।
He was even ready, even ready यानी वो तैयार भी थे, यानी वो यहाँ तक तैयार थे to join a unity government with Likud, यानी वो लिकुड जिसके हेड कौन है बच्चों, याद है ना, बेंजामिन नेतन्याहू, यानी वो लिकुड पार्टी के साथ यूनिटी गवर्नमेंट, मिली जुली सरकार के को ज्वाइन करने के लिए भी क्या थे, वो तैयार थे, प्रोवाइडेड, लेकिन उनकी शर्त थी, बशर्ते क्या, दैट की मिस्टर नेतन्याहू स्टेप्ड असाइड, कि मिस्टर नेतन्याहू स्टेप्ड असाइड, कि मिस्टर नेतन्याहू को उससे क्या कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए, या मिस्टर नेतन्याहू अपने से क्या हो जाए, अलग हो जाए। समझ रहे होंगे आप। यानी पहला उन्होंने क्या डायलॉग मारा था बच्चों, कि मैं ऐसे प्रधानमंत्री के अधीन कभी कार्य नहीं करूं, उनके अंडर कभी कार्य नहीं करूँगा, who has faced criminal charges, जिसने आपराधिक मुकदमों का क्या किया हो, सामना किया हो। उन्होंने यह भी कहा कि he would be ready to join the unity government but in the what in the leadership of the party Likud, यानी वो लिकुड पार्टी के उसमें, अ, लीडरशिप में वो मिलीजुली सरकार बनाने के लिए भी क्या है, तैयार हैं, उसको ज्वाइन करने के लिए भी तैयार हैं। बट उन्होंने शर्त रखी कि शर्त ये होगी, बशर्ते प्रोवाइडेड शर्त ये होगी कि Benjamin Netanyahu stepped aside, Likud party से क्या हो जाए, किनारे कर दिए जाएँ, हट जाएँ वहाँ से। आयरनिकली, आयरनिकली बच्चों, दुर्भाग्यवश, यानी विडंबना पूर्वक, विडंबना ये है, यानी इतने बड़े बड़े डायलॉग्स मारे थे, लेकिन विडंबना ये है कि the judicial trial, judicial trial बच्चों न्यायिक मुकदमा, ठीक है, जो न्यायिक मुकदमा है इनटू मिस्टर नेतन्याहूज इंडिक्टमेंट, यानी मिस्टर नेतन्याहू के इंडिक्टमेंट, उन पर जो आरोप लगाए, कौन सा बच्चों आरोप, फॉर करप्शन, भ्रष्टाचार, यानी मिस्टर नेतन्याहू पर जो करप्शन का आरोप लगा है उसका जो जुडिशियल ट्रायल है, सारी और भी बच्चों उन पर ब्राइबरी का भी लगा है, मीन्स घूसखोरी का भी लगा है, एंड ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और विश्वास को तोड़ने का भी आरोप लगा है। इन सब का जो जुडिशियल ट्रायल है, मीन्स जो मुकदमा है, सुनवाई के ये जो न्यायिक सुनवाई है, बिगिंस, वो क्या हो रही है, शुरू होने जा रही है ऑन मई 24, कब, 24 मई को। देखिए 24 मई को बच्चों शुरू होगी, लेकिन प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज किया गया है। क्यों? क्योंकि जो भविष्य के कार्य होते हैं, योजनाएँ होती हैं, जब वो पहले से निर्धारित होते हैं तो उनको हम प्रेजेंट में यूज करते हैं। जैसे प्रधानमंत्री जी कल आएँगे, the prime minister will come tomorrow, ये उतना प्रीफरेबल नहीं है जितना आप कहें the prime minister comes tomorrow या the prime minister is coming tomorrow. वैसे 24 मई को शुरू होगा, लेकिन पहले से पता है तो इसलिए यहाँ बिगिंस का प्रयोग किया, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, यानी कितना बड़ी आयरनिकली है, मीन्स विडंबना क्या है कि एक तरफ वो कह रहे थे कि हम ऐसे प्रधानमंत्री के अधीन में कार्य नहीं करेंगे, हम भले ही लिकुड पार्टी को समर्थन दे देंगे, उनकी मतलब उनके साथ मिलकर के सरकार बना लेंगे, लेकिन तभी जब मिस्टर नेतन्याहू क्या हो जाएँगे, अलग हो जाएँगे। और विडंबना क्या कि जिन मिस्टर नेतन्याहू पर करप्शन का, ब्राइबरी का और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट यानी विश्वास को तोड़ने का इंडिक्टमेंट आरोप लगा है, उनकी जो न्यायिक सुनवाई है, जुडिशियल ट्रायल है, बिगिंस ऑन 24 मई, यानी 24 मई को शुरू हो रही है। अब देखिएगा, द कोर्ट्स आर यानी जो अदालतें हैं, आल्सो हियरिंग चैलेंजेस, वह उन चुनौतियों को भी यानी उन चैलेंजेस को भी सुनवाई कर रहे हैं टू हिज चॉइस, जिसमें यानी जिन चुनौतियों में कहा गया कि उन्होंने चुना, किन्होंने, बेंजामिन नेतन्याहू ने, कि उन्होंने चुना एज प्राइम मिनिस्टर, कि उन्होंने मतलब उन्हें प्राइम मिनिस्टर के रूप में क्यों चुना गया, इस पर भी उस पर कोर्ट्स में क्या किया गया, चैलेंज किया गया, चुनौती दी गई है। एज, क्योंकि मिस्टर नेतन्याहू कुड इन्फ्लुएंस, क्योंकि मिस्टर नेतन्याहू अगर प्राइम मिनिस्टर रहेंगे तो कुड इन्फ्लुएंस, वो क्या कर सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं द नॉमिनेशन ऑफ जजेस, जजेस के नॉमिनेशन को, उनके नामकरण को, एंड द प्रोसिक्यूटर, और जो अभियोजन पक्ष है उसके नॉमिनेशन को क्या कर सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं। तो फिर अगर मिस्टर नेतन्याहू प्रभावित कर सकते हैं प्रोसिक्यूटर के नॉमिनेशन को, जजेस के नॉमिनेशन को, तो उनके, उन्हें हिज चॉइस, उन्हें प्रधानमंत्री के रूप में क्यों चुना गया, इसको भी हियरिंग में यानी सुनवाई में जो चैलेंज चुनौतियां दी गई हैं उन्हें भी सुनवाई में रखा गया है। अगर आप ना समझ पा रहे हो, बिल्कुल इजी बच्चों। सबसे पहले उन पर करप्शन का, ब्राइबरी का और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का आरोप है, जिस पर 24 मई को सुनवाई होगी। और अदालतों में यह भी चुनौती दी गई है कि आखिर मिस्टर नेतन्याहू प्रधानमंत्री कैसे हो सकते हैं, कैसे उन्हें चूज किया जा सकता है, चुना जा सकता है, जब उन पर करप्शन का क्या चल रहा है, आरोप चल रहा है, ब्राइबरी का आरोप है, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का आरोप है। क्यों? क्योंकि अगर वो प्रधानमंत्री रहेंगे तो जो जजेस का नॉमिनेशन होगा, जो प्रोसिक्यूटर का नॉमिनेशन होगा कि हाँ ये ये जज इसकी सुनवाई करेंगे, वो उनको क्या कर सकते हैं, इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, मीन्स उन जजेस को, प्रोसिक्यूटर को प्रभावित कर सकते हैं। इसीलिए चैलेंज किया गया कि उन्हें प्रधानमंत्री के पद से क्या कर दिया जाए, हटा दिया जाए। और उसकी सुनवाई कब होनी है, 24 मई को होनी है। ठीक है, वर्ड्स देख लेते हैं बच्चों। कैंपेन याद हो गया, ड्राइव्स, एक्सपेडिशंस मीन्स अभियान, और कोएलिशन याद हो गया मीन्स कॉम्बिनेशन जो गठजोड़ होता है, निगोशिएशंस जो डिस्कशंस होते हैं, बातचीत वार्ता को कहते हैं, अडामेंट जो आदमी स्ट्रिक्ट हो, हार्ड हो, मीन्स सख्त हो, स्टबॉर्न हो, क्रिमिनल चार्जेस याद हो गया, आपराधिक मुकदमा, आपराधिक आरोप, यूनिटी गवर्नमेंट मीन्स मिलीजुली सरकार, प्रोवाइडेड दैट बशर्ते, शर्त यह है कि स्टेप असाइड किनारे कर देना या हट जाना, आयरनिकली विडंबना पूर्वक, जिसकी विडंबना मीन्स आश्चर्य हो, ये आयरनिकली होता है। जुडिशियल ट्रायल न्यायिक सुनवाई, इंडिक्टमेंट याद हो गया, आरोप, करप्शन जानते हैं, ब्राइबरी घूसखोरी, ब्रीच तोड़ने का कार्य, किस चीज को तोड़ने का कार्य, ट्रस्ट विश्वास को तोड़ने का कार्य, हियरिंग सुनवाई, इन्फ्लुएंस प्रभावित करना, नॉमिनेशन नामकरण, जज आप जानते हैं, प्रोसिक्यूटर अभियोजन पक्ष, ठीक है। एक मिनट बच्चों, चलिए दो पैसेज हैं, आप देख सकते हैं आराम से। ये in a turn of events, यानी घटनाओं ने मोड़ लिया बच्चों, इन लेट मार्च, कब, मार्च के उत्तरार्ध में, यानी मार्च के उत्तरार्ध में लास्ट समय में in a turn of events, घटनाएँ क्या हो गई, मोड़ ले ली। इन घटनाओं के मोड़ लेने में क्या हुआ, mister Gantz first petition the court, उन्होंने कोर्ट में क्या किया, पिटीशन दायर किया, मींस मुकदमा दायर किया, किसके खिलाफ, अगेंस्ट मूव्स, उन कदमों के खिलाफ, कौन से कदम, to stall the election of the new speaker, कि जो नए स्पीकर, स्पीकर समझते हैं बच्चों, हमारे से लोकसभा अध्यक्ष होते हैं उसी को स्पीकर कहते हैं, यानी नए स्पीकर को स्टॉल द इलेक्शन, यानी नए स्पीकर के इलेक्शन को स्टॉल स्थापित करना, यानी उन्होंने इस कदम के खिलाफ कोर्ट में क्या किया, पिटीशन किया, मुकदमा दायर किया कि आखिर क्यों स्थापित किया जा रहा है, क्यों नियुक्त किया जा रहा है the election of the new speaker, यानी आखिर नए स्पीकर का चुनाव क्यों रखा जा रहा है, इसके खिलाफ उन्होंने पिटीशन दायर किया। एंड और विद इन 24 आवर, 24 आवर्स, और ये दायर करने के बाद, मुकदमा दायर करने के बाद 24 घंटों के अंदर, विद इन मींस 24 घंटों के अंदर नॉमिनेटेड हिमसेल्फ, खुद को नामित कर दिया टू द पोजीशन, उस पद के लिए, यानी उस पद के लिए उन्होंने खुद को नामित कर दिया। कौन से पद के लिए, न्यू स्पीकर के पद के लिए, जबकि 24 घंटे पहले वह उस कदम के खिलाफ, उस मूव के खिलाफ उन्होंने कोर्ट में पिटीशन दायर किया, मुकदमा दायर किया कि आखिर stall the election of the new speaker, कि आखिर नए स्पीकर का चुनाव क्यों हो रहा है। और 24 घंटों के अंदर उन्होंने खुद का नाम दे दिया कि हाँ, मैं नए स्पीकर के चुनाव के लिए क्या हूं, मैं तैयार हूं, लड़ने के लिए तैयार हूं मैं।
अ स्टेप, ये वो कदम था बच्चों, यहाँ द स्टेप बेहतर होगा। अ स्टेप, ये वो कदम था दैट, जिस कदम ने लेड टू द स्प्लिंटरिंग, जो कदम कहाँ तक लेकर गया, लेड टू कहाँ तक लेकर गया, द स्प्लिंटरिंग, तोड़ की तरफ, यानी टूटन की तरफ ले गया। किससे इसके टूटने की तरफ, of the blue and white. देखिए पार्टी का नाम है ना ब्लू एंड व्हाइट, तो इसके पहले क्या लगाया गया, द, यानी ब्लू एंड व्हाइट जो उनकी पार्टी थी वो पार्टी स्प्लिंटरिंग क्या हो गई, टूटने के कगार पे पहुँच गई, यानी लेड टू, लीड टू, यानी टूटने की अवस्था में आ गई उनके इस स्टेप की वजह से। कौन सा स्टेप, कि उन्होंने खुद लोकसभा के पद के लिए नॉमिनेटेड हिमसेल्फ, क्या दे दिया, अपना नाम दे दिया। बट लेकिन द डिसीजन, जो निर्णय था, that has been described as his capitulation, जो जिस निर्णय को has been described, has been described passive as, जिस निर्णय का वर्णन किया गया है, और देखिए कितना बढ़िया यूज है डिस्क्राइब्ड के साथ एज का प्रयोग, ठीक है, जिस निर्णय का वर्णन किया गया है एज हिज कैपिचुलेशन, कि वह निर्णय वास्तव में उनकी क्या थी, हार थी, एंड और अ बिट्रेयल, और वास्तव में वो निर्णय एक प्रकार का धोखा था of his centre left supporters, किनके, वामपंथियों के सपोर्टर्स के लिए, यानी सेंटर लेफ्ट मध्य मार्गी वामपंथियों जो के जो सपोर्टर्स थे उनके साथ एक बिट्रेयल था, ये नाम दिया गया, और हिज कैपिचुलेशन, और ये मान लिया गया कि उन्होंने क्या मान लिया है, हार मान लिया। किस, उन्होंने, मिस्टर बेनी गैंट्स ने। इज, अब यहाँ से देखिए वो निर्णय था ना, बट द डिसीजन, और यहाँ से VERB नहीं आई थी, क्लास आ गई थी, तो वो निर्णय उनका कौन सा निर्णय बच्चों, जिसमें कहा गया कि वह उनकी हार थी और वह एक प्रकार का कहीं न कहीं वामपंथियों को उन्होंने क्या दिया था, धोखा दिया था, वह निर्णय इज हिज फेलियर, वास्तव में उनकी क्या है, असफलता है, to secure a veto. Veto समझते हो, निषेध अधिकार को कहते हैं। जब आप किसी निर्णय को रोकने की क्षमता रखते हैं तो वह वीटो पावर होती है आपके पास, यानी कि वह निर्णय जो है इज हिज फेलियर, उनकी असफलता है, टू सिक्योर, कि वो सुरक्षित नहीं कर पाए अ वीटो, यानी वो निषेध, निषेध अधिकार के ताकत को सुरक्षित नहीं रख पाए, on the annexation of the settlements on the West Bank. याद होगा आपको, नहीं, वेस्ट BANK में जो सेटलमेंट्स होना था, जो यहूदियों का सेटलमेंट्स स्थापित होने का कार्य था, उनको जो एनेक्सेशन का कार्य था, वेस्ट BANK को जो जोड़ने का कार्य था, उस पर जो वीटो लगा था बच्चों, जो वीटो लगा था उस वीटो को वो क्या नहीं कर पाए, सिक्योर नहीं कर पाए, उसमें क्या हो गए, वो असफल हो गए।
In the coalition AGREEMENT, और ये असफलता उन्हें कहां झेलनी पड़ी? कोएलिशन AGREEMENT में, यानी जब वो बेंजामिन नेतन्याहू के साथ जुड़े तो उस गठजोड़ के समझौते में एक तरह से वह उस वीटो को क्या नहीं कर पाए बच्चों, सिक्योर नहीं कर पाए, मीन्स एक तरह से उसकी रक्षा नहीं कर पाए। क्यों? आप समझ सकते हैं, मैं समझा रहा हूं। बेंजामिन नेतन्याहू का हाई पॉइंट क्या था उनके एजेंडा में? हाई पॉइंट पे क्या था? एनेक्सेशन का कार्य, यानी वेस्ट BANK को एनेक्स करने का कार्य। और ये विरोधी थे ना मिस्टर गैंट्स, लेकिन जब ये कोएलिशन AGREEMENT हुआ तो उसको मना करने का जो अधिकार था उसको सुरक्षित नहीं कर पाए, यानी एक तरह से वह एनेक्सेशन के लिए क्या हो गए, तैयार हो गए। कौन? Mister Gantz. All other pieces of legislation, यानी जो प्रावधानों, जो प्रावधान थे उनके जो अन्य पीसेस थे, अन्य भाग थे, एक्सेप्ट दोज, सिवाय उन भागों के relating to the fall out, जो उस बुरी स्थिति से संबंधित थे, फ्रॉम द कोविड नाइनटीन पैंडेमिक, जो बुरी स्थिति किसके कारण थी? कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के बाद से थी। एंड और द ऑक्यूपाइड टेरिटरी, और किसकी वजह से थी? ऑक्यूपाइड टेरिटरी, अर्थात कब्जे वाले क्षेत्र से संबंधित थी। रिक्वायर, मैं जानता हूं नहीं, नहीं समझ पा रहा, मैं फिर से समझा रहा हूं बच्चों। एक्चुअली मैं कभी कोई सोच रहा हूं कि आपका समय थोड़ा सा बचा दूं, लेकिन देखें आप, करें all other pieces of legislation, यानी उस प्रावधान के जो अन्य भाग थे, एक्सेप्ट दोज, उन प्रावधानों के सिवाय, कौन से प्रावधान? Relating to the fall out from the COVID nineteen pandemic, यानी जो संबंधित थे from the COVID nineteen pandemic, COVID nineteen pandemic से जो संबंधित थे, उसके बुरी स्थिति से संबंधित थे, एंड और किससे संबंधित थे? द ऑक्यूपाइड टेरिटरी, उस अधिग्रहित यानी कब्जे वाले क्षेत्र से संबंधित थे। तो वो all other pieces of legislation require, उन्हें क्या है, आवश्यकता है म्यूचुअल कंसल्टेशन, किसकी? आपसी राय मशवरे की, बिटवीन द गवर्निंग पार्टीज, किनके बीच आपसी कंसल्टेशन होना चाहिए? गवर्निंग पार्टीज के बिटवीन, उनके बीच, यानी जो सरकार है, जो शासन करने वाली सरकार है, पार्टीज हैं, इनके बीच में कहीं न कहीं आपसी कंसल्टेशन होना चाहिए, मीन्स आपसी राय मशवरा होना चाहिए। किनके लिए? All other pieces of legislation, अन्य भागों के, यानी जो अन्य भाग हैं प्रावधान के। ठीक है, चलिए मेन है वर्ड्स देख लें आप जल्दी से। इवेंट्स आप जानते हैं बच्चों, पिटीशन याद हो गया, याचिका दायर करना, अपील करना, प्ली दायर करना।
मूव्स कदम, स्टेप्स, इंस्टॉल स्थापित करना या नियुक्त करने के सेंस में, Election of the new speaker, nominated नामकरण करना, नामित करना, अपना नाम देना, पोजीशन आप जानते हैं, और स्टेप वो कदम, लेड टू जिस तरफ लेकर गया, किस तरफ लेकर गया कदम वो, स्प्लिंटरिंग टूटने की तरफ ले गया, किस चीज के टूटने की तरफ, आप द ब्लू एंड व्हाइट उस पार्टी को टूटने की तरफ ले गया। डिसीजन जो डिस्क्राइब किया गया है उनकी हार के रूप में और उनके धोखे के रूप में, किसके लिए, सेंट्रल लेफ्ट सपोर्टर्स के लिए, जो उनकी असफलता के रूप में हुआ कि वो सुरक्षित नहीं रख पाए उस वीटो को, जो वीटो किस पर लगा हुआ था, उस एनेक्सेशन पर लगा हुआ था, जो एनेक्सेशन किसके लिए था, जो संयोजन किसके लिए था, ऑफ द सेटलमेंट्स स्थापित करने के लिए था, ऑन द वेस्ट बैंक यानी वेस्ट बैंक में, इन द कोएलिशन AGREEMENT. और ये कब वीटो को नहीं सिक्योर कर पाए, जब वो कोएलिशन AGREEMENT कर रहे थे, मीन समझौता कर रहे थे। लेजिस्लेशन कानून, प्रावधान, फॉल आउट कोई बैड थिंग, कोई परिणाम, बुरा परिणाम, पेंडेमिक महामारी, ऑक्यूपाइड टेरिटरी कब्जे वाला क्षेत्र, म्यूचुअल कंसल्टेशन आपसी राय मशवरा, और चूंकि दो ही पार्टीज थी ना, लिक्विड और सेंट्रल लेफ्ट वाली, तो इसलिए बिटवीन का प्रयोग किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, ये सेकंड लास्ट आपका है छोटा सा। An advocate of a united Jerusalem and not a vocal supporter of a two state solution. It is doubtful if Mr. Gantz would block Mr. Netanyahu's annexation bid. समझ सकते हैं, देखें यहां एडवोकेट मींस वकील नहीं होगा बच्चों, एडवोकेट मींस समर्थक भी होता है, चैंपियन, सपोर्टर को भी एडवोकेट कहते हैं। An advocate of a united Jerusalem यानी वो समर्थक हैं किसके, ऑफ अ यूनाइटेड जेरूसलम यानी संयुक्त यरूशलेम के, यानी वो चाहते हैं यरूशलेम हमेशा यूनाइटेड रहे, वो इसके एडवोकेट हैं, समर्थक हैं। एंड और नॉट अ वोकल सपोर्टर, और वो एक मुखर, मुखर समर्थक नहीं है किस चीज के, of a two state solution, किस चीज के, कि जो इजराइल है उसके दो अलग-अलग क्या किए जाएं, हिस्से किए जाएं, इसके वो समर्थक नहीं है। यानी वो चाहते हैं यरूशलेम हमेशा क्या रहे, यूनाइटेड रहे, और एक ऐसा समाधान न निकले जिसमें टू स्टेट अर्थात दो भाग किए जाएं, वो इसके बिल्कुल भी समर्थक नहीं है। इसलिए इट इज डाउटफुल, ये संदेहात्मक है, संदेहास्पद है, इफ यदि मिस्टर गैंट्ज वुड ब्लॉक, यदि मिस्टर गैंट्ज जो है वो ब्लॉक करेंगे, रोक पाएँगे मिस्टर नेतन्याहूज एनेक्सेशन बिड, किस चीज को? मिस्टर नेतन्याहू के एनेक्सेशन बिड को, यानी जो उनका जोड़ने का कार्य है मिस्टर नेतन्याहू का, उस बिड यानी उस आदेश को वो मिस्टर गैंट्ज ब्लॉक कर पाएँगे, रोक पाएँगे। इट इज डाउटफुल, इसमें क्या है? संदेह है। समझिए, मिस्टर गैंट्ज क्या चाहते हैं? यूनाइटेड हमेशा, यरूशलेम हमेशा क्या रहे? यूनाइटेड रहे। और वो किस चीज के समर्थक नहीं है? टू स्टेट सॉल्यूशन के वोकल सपोर्टर बिल्कुल भी नहीं। कौन? मिस्टर गैंट्ज। लेकिन जब मिस्टर नेतन्याहू एनेक्सेशन की बिड देंगे, आदेश देंगे, तो मिस्टर गैंट्ज उसको ब्लॉक नहीं कर पाएँगे, रोक नहीं पाएँगे। और रोक पाएँगे कि नहीं, इसमें क्या है? डाउटफुल, संदेह है। एंड और एनी मूव, कोई भी ऐसा कदम to annex West Bank territories, जिसमें वेस्ट BANK टेरिटरीज को एनेक्स एक दूसरे से क्या कर दिया जाए, जोड़ दिया जाए, ऐसा कोई भी कदम विच द पैलेस्टीनियंस सी, जिसे फिलिस्तीन वाले मानते हैं, देखते हैं, किस रूप में? As part of their future state, जिसे वो अपने भविष्य के राज्य के रूप में देखते हैं, वेस्ट BANK टेरिटरीज के रूप में। ठीक है, तो, अ, लाइन फिर देख लें बच्चों। एंड और एनी मूव, कोई भी ऐसा कदम to annex West Bank territories, जिसमें वेस्ट BANK के क्षेत्रों को एनेक्स किया जा सके, कौन से वेस्ट BANK के टेरिटरीज को? विच, जिसे the Palestinians, Palestinians see as part of their future, जिस वेस्ट BANK टेरिटरीज को पैलेस्टीनियंस मींस फिलिस्तीन वाले अपने फ्यूचर स्टेट के रूप में क्या करते हैं, देखते हैं, ऐसा कोई भी मूव, कोई भी कदम could worsen an already fragile situation, could worsen बदतर कर सकता है एन ऑलरेडी फ्रेजाइल सिचुएशन, पहले से ही कमजोर स्थिति को, यानी पहले से ही कमजोर स्थिति को और बदतर कर सकता है। क्या? कोई भी ऐसा कदम जिसमें वेस्ट BANK टेरिटरीज को क्या किया जाए, एनेक्स किया जाए, जोड़ा जाए। कौन सा वेस्ट BANK टेरिटरीज? जिसे पैलेस्टीनियंस क्या मान रहे हैं, अपना फ्यूचर स्टेट मान रहे हैं। ठीक है, समझ रहे होंगे। As, as per the deal, as per means के अनुसार बच्चों याद कर लें, as पर, as per the deal यानी उस डील, उस समझौते के अनुसार। कौन सा समझौता बच्चों? ब्रोकर्ड इन अप्रैल, जो समझौता कब हुआ था? अप्रैल में। ब्रोकर्ड यानी लोगों के माध्यमों के माध्यम से, यानी लोगों के कई सारे माध्यमों के द्वारा जो समझौता, जो डील अप्रैल में हुई थी, एज पर उस समझौते के अनुसार Mister Netanyahu will serve as prime minister for the first 18 month. समझ रहे होंगे, उस समझौते के अनुसार मिस्टर नेतन्याहू पहले 18 मंथ क्या करेंगे, प्राइम मिनिस्टर के रूप में कार्य करेंगे, एंड और हैंड ओवर द रोल, और फिर ये भूमिका हैंड ओवर कर देंगे, सौंप देंगे टू हिज अर्स्टवाइल अपोनेंट। याद हो गया अर्स्टवाइल, भूतपूर्व, और फिर वो अपनी प्रधानमंत्री की भूमिका को हैंड ओवर कर देंगे टू हिज अर्स्टवाइल अपोनेंट, यानी अपने भूतपूर्व विरोधी को, for the remainder of the 3 year term, यानी जो बाकी बचे हुए 3 साल का कार्यकाल होगा मिस्टर नेतन्याहू वो अपने अपोनेंट को, अर्स्टवाइल अपोनेंट को क्या कर देंगे, हैंड ओवर कर, समझ गए होंगे। यानी 18 महीने मिस्टर नेतन्याहू रहेंगे और अगले 3 साल का जो टर्म कार्यकाल है वो अपने उस अर्स्टवाइल अपोनेंट को हैंड ओवर कर देंगे, जो कौन होंगे, बेनी गैंट्ज होंगे। दिस इज हाउएवर, हाउएवर पहले पढ़ लें जो भी हो, this is a potential grey area. Grey area बच्चों अस्पष्ट, जो चीज क्लियर ना हो वो ग्रे एरिया होता है। यानी this is however a potential grey area, यानी ये चीज बहुत ही अधिक क्या है, अस्पष्ट है। क्या कि 18 महीने वो रहेंगे और 3 साल बेनी गैंट्ज रहेंगे, ये चीज बहुत अस्पष्ट है। गिवन, याद है गिवन, ध्यान में रखते हुए, क्या ध्यान में रखते हुए, द अनसर्टेनिटी, उस अनिश्चितता को ध्यान में रखते हुए, दैट वुड एराइज, जो अनिश्चितता एराइज उत्पन्न होगी, फॉर द कोएलिशन, किसके लिए, उस गठजोड़ के लिए, फ्रॉम अ जुडिशियल वर्डिक्ट, जब क्या आएगा बच्चों, वो न्यायिक निर्णय आएगा अगेंस्ट मिस्टर नेतन्याहू, किसके खिलाफ, मिस्टर नेतन्याहू के खिलाफ। यानी अगर मिस्टर नेतन्याहू के खिलाफ वो जुडिशियल वर्डिक्ट आया तो फिर वो कोएलिशन जो ऑलरेडी क्या है, बहुत क्या था यहां पे, बहुत क्या कहते हैं, फ्रेजाइल सिचुएशन में है, वो कोएलिशन और अधिक क्या होगा, अनसर्टेनिटी की तरफ जाएगा, अनिश्चितता की तरफ जाएगा। क्यों? क्योंकि जब उन पर आरोप तय हो जाएगा तो उन्हें हटना पड़ेगा, हटना पड़ेगा तो वो हटेंगे नहीं, हटेंगे नहीं तो यू कैन अंडरस्टैंड फिर क्या होगा आपका। और लास्ट की कुछ एक लाइनें बच्चों देख लें। इफ दैट हैपेंस, यदि ऐसा होता है, कैसा नहीं, यदि मिस्टर नेतन्याहू पर आरोप साबित हो जाता है तो he could again play the victim, तो फिर से वो विक्टिम कार्ड खेलेंगे, मींस अपने को क्या ठहराएंगे कि उन्हें कहीं न कहीं फंसाया गया है, एज अ When he accused investigating agencies, क्योंकि पहले जब उन्होंने जांचकर्ता एजेंसीज को क्या किया था, आरोप लगाया था, after charges were framed against him, जब उन पर क्या लगाए गए थे, आरोप तय किए गए थे। यानी पहले भी जब उन पर आरोप तय किए गए थे तो उन्होंने इन्वेस्टिगेटिंग, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज पर क्या लगाया था, आरोप लगाया। बच्चों अपने देश को सोचेंगे ना, ये लाइनें अपने आप आसान हो जाए, अपने यहाँ की पॉलिटिक्स को देखें समझ जाएंगे आप। द मंथ्स अहेड, यानी जो आने वाले, आगे आने वाले महीने हैं, विल टेस्ट, वो परीक्षण करेंगे, आजमाएंगे, द रियल स्ट्रेंथ, उस वास्तविक ताकत को, ऑफ द यूनिटी गवर्नमेंट, जो ताकत किसमें होगी, उस मिलीजुली सरकार में। ऐसे उस मिलीजुली सरकार की जो वास्तविक ताकत है उनका वास्तव में परीक्षण होगा कब, द मंथ्स अहेड, आगे आने वाले कुछ महीनों में। ठीक है, वर्ड्स देख लीजिएगा, जरूर बचे होंगे। और हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, हमारा सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट में से एक ये, जो भी आपने पढ़े बच्चों, जितने भी वो सारे जितने वर्ड्स थे मैंने यहाँ अच्छे आपको दे दिए हैं। ये सबसे बढ़िया सेगमेंट है आपका जिसका लाभ ले सकते हैं। तो क्या राइवल याद हो गया आपको, प्रतिद्वंदी, अपोनेंट के रूप में। प्रोट्रैक्टेड याद हो गया, जो प्रोलॉन्ग्ड हो अर्थात जिसे लंबा खींचा गया हो, मीन्स जिसे जिसका अवधि क्या कर दिया गया हो, इलांगेट कर दिया गया हो, बढ़ा दिया गया हो। एनेक्सेशन, कंबाइन करने का कार्य, एडिशन का कार्य, जोड़ने का कार्य। इनिशिएट, आरंभ करना, शुरुआत करना। आउस्ट याद कर ले, निकाल देना किसी चीज को, मीन्स एक्सक्लूड कर देना, एक्सट्रूड कर देना। कोएलिशन मीन्स कोई कॉम्बिनेशन, कोई गठजोड़, अलायंस जिसको आप कहते हैं। स्टेप असाइड, एक तरफ हो जाना, किनारे हट जाना। इंडिक्टमेंट याद हो गया, इंपीचमेंट मीन्स आरोप। नॉमिनेशन नामकरण। टू इंस्टॉल मीन्स स्थापित करना, एक तरह से अस्तित्व में ले आना। वीटो निषेध अधिकार की जो शक्ति होती है वो वीटो पावर होती है। फैक्शंस याद हो गया, गुट मीन्स जो टूट करके किसी राजनीतिक पार्टी से अलग हुआ हो। इनकॉन्क्लूसिव मीन्स इनडिसाइसिव, अनिर्णित। सेटलमेंट्स मीन्स स्थापना, स्थापित करने का कार्य। रिवाइवल पुनः अस्तित्व में ले आने का कार्य। लेजिस्लेशन कोई प्रावधान मीन्स कोई प्रोविजन। निगोशिएशंस डिस्कशंस होते हैं लोगों के बीच में वार्ता। आयरनिकली विडंबनापूर्ण तरीके से। ब्राइबरी मीन्स घूसखोरी। प्रोसिक्यूटर जो प्रोसिक्यूशन की तरफ से हो, अभियोजन पक्ष। स्प्लिंटरिंग तोड़ने का कार्य। एनेक्सेशन दो बार हो गया, कोई बात नहीं। डेडलॉक मीन्स कोई गतिरोध, मीन्स कोई स्टेलमेट, कोई बॉटलनेक। ओवरसी किसी चीज का पर्यवेक्षण करना। एजेंडा जो आपके कार्य करने की सूची होती, जो कार्य आपको करने होते हैं वो आपके एजेंडा में होता है। अर्स्टवाइल प्रीवियस फॉर्मर मीन्स भूतपूर्व। प्रीमियर प्रधान या प्रधानमंत्री।
अडामेंट जो आदमी हार्ड हो, स्ट्रिक्ट हो, स्टबॉर्न हो, मीन्स हट पे आ जाए, जिद पे आ जाए, अडामेंट हो जाएगा वो। जुडिशियल न्यायिक, जुडिशरी से संबंधित। ब्रीच वायलेशन अर्थात तोड़ने का कार्य। पिटीशन मुकदमा कर दिया, अपील कर दी, प्ली दायर कर दी। कैपिचुलेशन सरेंडर कर दिया, हैंड ओवर कर दिया। सेटलमेंट्स मीन्स स्थापना करने कार्य। रिमाइंडर बचे हुए शेष। वर्सेनिंग बदतर होता हुआ, खराब होता हुआ। कॉन्जिक्यूटिव लगातार निरंतर। नेमेसिस मीन्स यहां पर विरोधी, वैसे पनिशमेंट भी होता है। कैंपेन्स ड्राइव या एक्सपेडिशन अभियान। चार्जेस यहां पर आरोप। ट्रायल मीन्स सुनवाई, मुकदमा, परीक्षण भी कह सकते हैं। इन्फ्लुएंस प्रभाव, इंपैक्ट। फॉल आउट मीन्स कोई बुरा परिणाम किसी घटना के परिणाम स्वरूप। बिट्रेयल धोखा मीन्स डिसीट कह सकते हैं धोखे को। और लेजिस्लेशन प्रोविजन मीन्स कोई प्रावधान, ठीक है। और लास्ट मेरा जल्दी से देख लें, ये मैंने वर्ड्स दिए हैं, सिर्फ चार वर्ड्स मैंने दिए जो अच्छे थे पढ़ने में, इनको मैंने हिंदी में यूज करके दिया, ठीक है। बच्चों मैं जानता हूँ थोड़ा टाइम आपको ज़्यादा लगता है, लेकिन आप सोचिएगा कभी कि मैं चाहूँ तो तेज़ पढ़ा के मैं निकल सकता हूँ, जैसा मैंने थोड़ा सा करने की कोशिश की है समय बचाने के लिए, लेकिन इसमें आपका फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा आपका किसमें है कि आप समय दें, क्योंकि ये वो चीज़ आप पढ़ रहे हैं जो हर हाल में इंग्लिश को आपको अच्छा बनाएगी। लेकिन तभी जब आप मेरे विश्वास करें कि हाँ अगर मैं डेढ़ घंटे के आसपास ले जा रहा हूँ, अपने लिए नहीं ले जा रहा हूँ बच्चों, आप सोच के देखें, लगातार बोलना इतना आसान नहीं होता डेढ़ घंटा लगातार, लेकिन अगर मैं ऐसा कर रहा हूँ तो किसके लिए? आपके लिए। तो अगर मैं वक्त ले रहा हूं तो मैं इसलिए ले रहा हूं या लूंगा ताकि आपको मैं बेहतर तरीके से समझा सकूं। विश्वास करें बच्चों, अगर मैं, मेरा मन तो हमेशा यही रहता है ना कि हम आपको बेहतर तरीके से समझा सकें, ऐसा तभी हो पाएगा यदि हम शब्दों को अच्छे से डिस्क्राइब करें। बहुत बार टीचर को क्या होना होता है, पीछे हटना होता है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा डिस्क्राइब करेगा तो ज़्यादा समय लगे, ज़्यादा समय लगेगा तो मैं देखता हूँ बच्चों का मन जो है हटने लगता है कि हाँ ये जो EDITORIAL का सेशन है वो लंबा हो जा रहा है। लेकिन किसके लिए हम करते हैं बच्चों? आप ही के लिए, ठीक है। चलिए एक राय आप भी दीजिएगा बच्चों कि अगर शाम को सात बजे से हम स्पोकन विद ट्रांसलेशन और जो आप what चैटिंग वगैरह में इंग्लिश यूज करते हैं उसके लिए एक ऐसा बैच लेकर आए जिसमें आपको ये बताया जाए कि how to speak properly, how to write properly in your what sentences, यानी सेंटेंसेस में कैसे, अपनी चैटिंग्स वगैरह में कैसे आप अच्छे से इंग्लिश को लिखें, क्या कब लिखना है ये कैसे जानें। अगर इसका बैच हम शुरू करें तो कैसा रहेगा, जरूर अपनी राय दीजिएगा। सारी चीजें देखते रहें, यूट्यूब पे मेरी playlist जो है वो जरूर देखते रहें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक कमेंट शेयर आप करते रहें, जो कि आपको भी करना चाहिए बच्चों, ठीक है। मिलते हैं फिर आपसे हम कब, शाम को पाँच बजे अपने MATHS के बैच में, जो दिलशेर सर चला रहे हैं, ठीक है। दिलशेर सर के द्वारा इस MATHS के बैच में आप मिलें, वहां जरूर पढ़ें, वो बेसिक्स ऑफ MATHS बिल्कुल बिगनिंग से आपको दे रहे हैं, ठीक है। अलविदा, have a nice day, thank you.